हाय गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने अपना प्रोजेक्ट सेटअप किया था और यहाँ पर हमने एंड किया था इसको रन करके देखकर। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे इससे और देखेंगे कि आप कैसे, मतलब क्या हम लोग बनाने वाले हैं वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। अच्छा, उससे उसको दिखाने से पहले एक बार प्रोजेक्ट फोल्डर फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ अपने एच डी डी में कहाँ पर है। So this P C this P C में सी ड्राइव में सी ड्राइव में मेरा X A M P P ये पैक ये हमने रखा हुआ है इसके अंदर। इसमें हमारा एच टी डॉक्स एक फोल्डर है, इसमें हमने अपना प्रोजेक्ट फोल्डर रखा हुआ है जो कि है new O S M S, और इसके अंदर हमने बहुत सारे फोल्डर बनाए थे और एक P H P dot index dot P H P का एक फाइल बनाया था और कुछ Bootstrap का फाइल हमने सेटअप किया था, फॉन्ट ऑसम का किया था, कुछ इमेजेस हमने रखी थी जो हमें चाहिए थी, हमने जावास्क्रिप्ट का फाइल भी यहाँ पर रखा था जो हमें ज़रूरी होगा इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। और साथ में इस प्रोजेक्ट फोल्डर को मैंने विजुअल स्टूडियो कोड में इस तरीके से ओपन भी कर लिया था और मैंने आपको पी एच पी का एक डेमो रन करके भी दिखाया था कि हाँ ऐसा काम कर रहा है। सो, वापस इस प्रोजेक्ट फोल्डर में हम लोग अभी नहीं आएंगे, इसको मैं कट कर देता हूँ और हम लोग अब से इसी पर काम करेंगे। ये हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है, आप यहाँ देख सकते हैं new O S M S लिखा हुआ है जिसमें ये सारे फोल्डर हैं। ये फाइल है, इमेज के अंदर जाएंगे तो इमेजेस मिल जाएंगी, सी एस एस फोल्डर के अंदर जाएंगे तो सी एस एस की फाइल्स, जे एस के अंदर जाएंगे तो जे एस के फाइल्स में मिल जाएगी। और हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग यहीं से फोल्डर क्रिएट करेंगे और यहीं से फाइल क्रिएट करेंगे। अब हम लोग हार्ड डिस्क में जाकर क्रिएट नहीं करेंगे, कम से कम दिखा दूंगा मैं वहाँ पर कि क्रिएट हुआ या नहीं। ज़रूरत पड़ेगी तो करेंगे, वरना सब कुछ यहीं से काम करेंगे। चूँकि हम लोग Server साइड का पेज लिख रहे हैं तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डॉट पी एच पी लिखा हुआ है, तो ये Server साइड प्रोग्रामिंग का एक पार्ट है, एक लैंग्वेज है। तो इस तरीके जब डॉट पी एच पी लिखते हैं, डॉट एस पी लिखते हैं, तो ये सारे जो Server साइड के लैंग्वेजेस होते हैं ये ऐसे ही रन नहीं करते हैं। आपको उसके लिए लोकल Server या फिर Server में इसको रखना पड़ता है, रन करवाना पड़ता है इस फाइल को देखने के लिए। तो हम लोग अपना Server ऑन कर लेते हैं, टर्न ऑन स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग अपाचे Server, और अभी हमें MySQL की ज़रूरत नहीं है मगर फिर भी मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ। ये दो चीज़ें ज़रूरी हैं। इसको मैंने नीचे किया। अभी हम लोग वेब ब्राउज़र में आते हैं और यहाँ पर इसको रन करके देखेंगे। लोकल होस्ट और slash new S M S, ये हमारा रन कर रहा है। Hello new S M S जो हमने यहाँ पर इको करवाया है पी एच पी में, ये हमें दिखाई दे रहा है। हम लोग इस सेशन में क्या करने वाले हैं, हम लोग, मैं आपको पुराना प्रोजेक्ट दिखाता हूँ जो कि हमारा local host O S M S underscore P H P में है। ये वाला पूरा पेज हम लोग क्रिएट करने वाला है, ये पूरा का पूरा। ओके, तो ये हम लोग पूरा आज क्रिएट करेंगे इस वीडियो में। धीरे धीरे समझेंगे, एक एक करके, थोड़ा सा वक्त लगेगा। शुरू से शुरू करते हैं और आते हैं अपने एडिटर में। हमें ये नहीं चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पर चूँकि हमारा अभी जो काम है वह एच टी एम एल के कोड और सी एस एस, Bootstrap और ये सारी चीज़ें होंगी, तो हमें एच टी एम एल का बेसिक कोड लिखना है। तो ये मैंने लिखा एच टी एम एल का कोड, ये बेसिक एच टी एम एल का कोड हमारे पास चला है। ये इमिट की वजह से आता है, अगर आपको नहीं पता है तो विजुअल स्टूडियो कोड में बिल्ट इन एक टूल है इमिट, जिसकी वजह से आता है। उसका एक पूरा कोर्स, क्रैश कोर्स हमारे चैनल में है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसमें से हमें इस टाइटल को चेंज करने की आवश्यकता है। हमारा टाइटल क्या है? हमारा टाइटल है ओ एस एम एस। देखिए ओ एस एम एस मैंने जो ये जो टाइटल लिखा ये कहाँ दिखेगा? अगर मैं इसको सेव करके और अपने यहाँ पर रन करता हूँ, देखिए यहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है ओ एस एम एस, ये वाला हमारा टाइटल है। यहाँ से अगर आप कुछ भी चेंज करते हैं, ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन मैं धीरे धीरे इसको बंद कर दूंगा डिस्कस करना, because हम लोग यहाँ पर एच टी एम एल के टैग्स नहीं देख रहे हैं, हम लोग यहाँ पर प्रोजेक्ट देख रहे हैं। इसको मैं वापस से रन करूँ तो यहाँ पर देखिए ये चेंज हो गया। तो इसको टाइटल कहते हैं, उसी पर मैंने यहाँ पर चेंज किया। मैं यहाँ पर सिंटैक्स कोड में बात नहीं करूँगा, मैं यहाँ बात करूँगा लॉजिक की। इस प्रोजेक्ट को बनाने का क्या लॉजिक है, क्यों, किस लिए लिखा जा रहा है, ये हम लोग बात करेंगे। सिंटैक्स पर हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे। सो मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि आपको H T M L, C S S, JavaScript और पी एच पी वगैरह सब कुछ आता होगा ठीक से, तो आपको सिंटैक्स सारे याद होंगे अच्छे तरीके से। तो अब हम लोग का दूसरा काम ये है कि हम Bootstrap चूँकि यूज़ करने वाले हैं, चूँकि हम लोग फॉन्ट ऑसम भी यूज़ करने वाले हैं, तो उन दोनों को इस प्रोजेक्ट से लिंक करना। सिर्फ यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देने से इस फोल्डर में Bootstrap आप यूज़ नहीं कर सकते अपने प्रोजेक्ट में, उसको आपको लिंक करना पड़ेगा। आप ले तो आए हैं लेकिन उसको आपको लिंक भी करना पड़ेगा। तो हमने अपने प्रोजेक्ट फोल्डर में रखा हुआ है, अभी हमें इस प्रोजेक्ट से इसको लिंक करने की आवश्यकता है। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे लिंक टैग की। सबसे पहले यहाँ लिखता हूँ, मैं कमेंट भी करता चलता हूँ, आपको पता चलता जाएगा कि क्या हो रहा है। यहाँ पर Bootstrap सी एस एस और यहाँ पर हमें लिंक टैग लिखने की आवश्यकता है। मैं शॉर्टकट्स यूज़ करूँगा। ये सारी चीज़ें मैंने आपको पहले भी पहले ही बताई हुई हैं कि शॉर्टकट कैसे आप यूज़ करते हैं। आपको देखने की जरूरत पड़ेगी मेरा Visual Studio Code crash course और इमिट, जिससे आप ये सारी चीज़ें ईजिली कर पाएंगे। तो हमने ऐसे लिखा तो ये हमारा आ गया। हमें क्या करना है, हमें अपने Bootstrap को यहाँ लिंक करने की आवश्यकता है, यानी कि ये जो फाइल आपको दिख रहा है bootstrap dot min dot C S S, इसे हमें यहाँ एच रेफ में लिखना है। तो ये कहाँ, ये हमारे सी एस एस फोल्डर के अंदर bootstrap dot min dot C S S यहाँ पर है। तो इसको ऐसे आप लिखेंगे, ये हमारा लिंक हो गया और यहाँ कुछ भी आपको नहीं करना है। इसी के सिमिलर हमें फॉन्ट ऑसम जो जो जिसका फाइल नेम है all dot min dot C S S, उसको लिंक करने की आवश्यकता है। तो मैंने ऊपर वाले को कॉपी किया, मैंने इसको पेस्ट किया और यहाँ पर मैं चेंज कर दूंगा font awesome C S S, font awesome C S S, और यहाँ पर हम लोग चेंज कर देंगे इसको all dot min dot C S S से।
तो हमारा Bootstrap लिंक हो गया है, हमारा फॉन्ट ऑसम भी लिंक हो गया, दो चीज़ें हमारे लिंक हो गई हैं। हमें इस प्रोजेक्ट में फिर अपना एक सी एस एस क्रिएट करना है जिसमें हम लोग अपना खुद का सी एस एस लिखेंगे। उसके लिए एक फ़ाइल बनाते हैं, यहाँ पर सी एस एस फोल्डर को सिलेक्ट करना है। Then आप चाहें तो यहाँ राइट क्लिक करके न्यू फाइल में क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप इस फोल्डर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ये जो आपको छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा है न्यू फाइल का, यहाँ पर क्लिक कीजिए। इस फाइल का हम लोग नाम लिखेंगे custom dot C S S. ये हमारा फाइल बन गया। अभी हमें इसमें भी सी एस एस हमें जब भी जरूरत पड़ेगी अपना खुद का सी एस एस लिखने की, तो हम लोग इस फाइल में लिखेंगे। फिलहाल के लिए मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और इसे लिंक करते हैं। ये लिंक करने के लिए यही सेम चीज़ मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद इसको हम लोग कर देते हैं यहाँ पर पेस्ट और यहाँ पर लिख देता हूँ कस्टम सी एस एस। अभी आपको लग रहा है कि कमेंट क्यों लिख रहा हूँ। कमेंट लिखना बेहद ही ज़रूरी होता है जब आप एक बड़े प्रोजेक्ट में काम कर रहे होते हैं, वरना आपको पता नहीं चलेगा कि आपने क्या किया हुआ है कोड के साथ। सो कमेंट बेहद ही ज़रूरी है, जितना ज़रूरी कोड है उतना ही ज़रूरी कमेंट भी है प्रोजेक्ट में। सो, इससे मुझे पता चल रहा है, या फिर कोई और भी देखे, मेरे अलावा कोई और प्रोग्रामर हो वह देखे तो उसको पता चलेगा कि ये Bootstrap का लिंक किया गया है, यहाँ पर फॉन्ट ऑसम का लिंक किया गया और यहाँ पर कस्टम सी एस एस का फाइल बनाकर लिंक किया गया है। इसके अलावा हमें ज़रूरत पड़ने वाली है गूगल फॉन्ट की, क्योंकि हम लोग अपना फॉन्ट, बेहतर फॉन्ट हम लोग लगाएंगे तो गूगल फॉन्ट की आवश्यकता पड़ेगी। गूगल फॉन्ट आपको कैसे लिंक करना है ये मैं आपको बताऊं, उससे पहले एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसका ऑर्डर भी बेहद मायने रखता है। ऐसा नहीं कि कस्टम सी एस एस को आपने ऊपर कर दिया और Bootstrap को आपने नीचे कर दिया, ऐसा नहीं करना है। इसको मैंने नीचे लिखा हुआ है तो इसको नीचे ही रखना है। क्यों ऐसा करना है? क्योंकि जो आप नीचे लिखते हैं उसकी प्रायोरिटी हाई होती है। इसको हमने नीचे लिखा तो हम लोग Bootstrap में कोई अगर ओवरराइट करना चाहते हैं कोई प्रॉपर्टी तो उसको हम लोग ईजिली कर सकते हैं। हमें गूगल फॉन्ट यहाँ अब लिंक करने का सकता है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कमेंट में कि गूगल फॉन्ट, गूगल फॉन्ट के लिए हम लोग यहाँ पर लिंक लिखेंगे। ये लिंक हमें गूगल फॉन्ट की साइट से लेनी है। कैसे लेनी है मैं आपको अभी कुछ देर में दिखा रहा हूँ। मेरा नेट कनेक्ट हो रहा है, इसके लिए आपको इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी। चलिए इंटरनेट हमारा कनेक्ट हो गया। हमें वेब पेज कोई सा भी ओपन करना है। Then यहाँ पर हमें सर्च करने की आवश्यकता है पहले तो गूगल फॉन्ट। गूगल फॉन्ट लिखकर आप गूगल में सर्च कीजिए, गूगल फॉन्ट का ऑफिशियल साइट आप ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद हमें जो फॉन्ट चाहिए उसका नाम मैंने पहले से ढूंढ कर रखा हुआ है, यूबंटू। जैसे आप नाम लिखते हैं फिल्टर होकर आपको यहाँ पर मिल जाता है, ये वाला हमारा है। इसमें आप इस प्लस पर क्लिक कीजिए या फिर आप सी यहाँ पर क्लिक कीजिए, इस आपको ये दिखाएगा कि किस किस तरीके से ए दिखेगा, इस फॉन्ट का लुक कैसा है, रेगुलर में, रेगुलर इटैलिक में, मीडियम में कैसा है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में देखने को मिलती हैं। तो जो भी है चीज़ें आप देखना चाहें देख सकते हैं। उसके बाद हमें सिंपली क्लिक करना है सेलेक्ट this font. यहाँ पर यहाँ मैं नीचे एक इस तरीके से फैमिली सिलेक्टेड देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिएगा तो ये आपका ओपन हो जाएगा। हमें ये जो लिंक है पूरा इसको कॉपी करने का है। इसको कॉपी किया मैंने, कॉपी करने के बाद हम लोग अपने वेब सॉरी टेक्स्ट एडिटर में जाएंगे, यहाँ पर हमें पेस्ट कर देना है। बस हमारा ये लिंक हो गया। अभी हमें इसको जब भी यूज़ करना हो किसी भी स्पेसिफिक टैग में, मान लीजिए कि मुझे इसको टाइटल में यूज़ करना है, तो टाइटल टैग में सी एस एस अप्लाई करने का जो सिंटैक्स होता है उसका यूज़ करेंगे आप, और उसमें आपको प्रॉपर्टी लिखनी पड़ेगी ये वाली फॉन्ट फैमिली यूबंटू और सैंस सेरिफ। इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद हम लोग इसको अप्लाई करेंगे थोड़ी देर बाद, लेकिन इसको मैं लिख कर रख लेता हूँ अपने कस्टम सी एस एस में। यहाँ पर इसको किस टैग में अप्लाई करेंगे ये मैं आपको बाद में बताऊँगा, फिलहाल के लिए हमने इसको यहाँ पर लिख के रख लिया है। Then इसका कोई काम नहीं है, इसको हम लोग कर देते हैं क्लोज, और मैं कर देता हूँ अपने नेट को डिस्कनेक्ट। वापस से आते हैं अपने इन एडिटर में, विजुअल स्टूडियो कोड में, वी एस कोड में आते हैं और यहाँ पर बॉडी के अंदर हम लोग अब कोड लिखना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हमें बनाना है अपना नेविगेशन बार। नेविगेशन बार हमें बनाना है, हम लोग कमेंट में यहाँ लिख देते हैं स्टार्ट नेविगेशन। यहाँ से हमारा नेविगेशन का कोड स्टार्ट हो रहा है, और यहाँ पर एक्चुअली मैं इस तरीके से लिखता हूँ, यहाँ पर हम लोग नव टैग लिखते हैं नेविगेशन बनाने के लिए, नहीं यहाँ नहीं लिखते हैं, इसके नीचे लिखते हैं यहाँ पर नव टैग, और ये नव टैग का एंड, और यहाँ पर हम लोग मेंशन कर देंगे कि ये हमारा क्या है, एंड है नेविगेशन का, वरना आप टैग्स में खो जाएंगे, आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा कहाँ शुरू हो रहा है और कौन सा कहाँ ख़त्म हो रहा है। इसलिए इस तरीके से कमेंट लिखना बेहद ही ज़रूरी है। उसके बाद इसके अंदर में हम लोग नेविगेशन का कोड लिखेंगे। तो हम लोग Bootstrap यूज़ कर रहे हैं तो हमें सी एस एस ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हम लोग Bootstrap के प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करेंगे, क्लासेस का यूज़ करेंगे उसका, और हमें ईजिली ये बनाकर मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं कि कैसे बनाना है। तो क्लास इसमें मैं लिखूँगा नव बार। आपने मेरा Bootstrap का प्लेलिस्ट देखा होगा तो आपको ये ईजिली समझ में आ जाएगा। मैं थोड़ा स्लो बोलता हूँ, मतलब मेरा रेट ऑफ स्पीच स्लो है, तो आप चाहें तो इसको स्पीड अप करके जल्द देख सकते हैं, जल्दी जल्दी में भी आपका ख़त्म आप करना चाहें तो स्पीड अप करके देख सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी वैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। सो नव बार आपने क्लास लिखा, उसके बाद nav bar dash expand dot S M. क्यों लिख रहा हूँ मैं ये मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हम लोगों ने Bootstrap में ये सारी चीज़ें समझी हुई हैं। ये एस एम इसका साइज मैंने दे दिया। Then नव बार इसका हम लोग डार्क कलर दे देते हैं। उसके बाद ये हमारा इसका बीजी कलर हमारा होगा बीजी डेंजर, यानी कि लाल कलर में दिखेगा ये। उसके बाद इसमें हम लोग पी एल देंगे फाइव का और फिक्स्ड टॉप करेंगे इसको। इतना हमने किया। अभी हमें यहाँ कुछ ज़्यादा दिखेगा नहीं। मैं इसको सेव करूँ, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ कुछ देर के लिए। इसको मैं अगर सेव करूँ, सेव करके अगर आपको दिखाऊँ यहाँ पर वेब पेज में, तो आपको इसके अलावा ज़्यादा कुछ और देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर सिर्फ एक हमारा लाल कलर का ये ऐसा कुछ आया हुआ है बस। अब इस नव टैग के अंदर, इस नव टैग के अंदर हम लोग ब्रांड का नाम लिखेंगे। तो ब्रांड का नाम लिखने के लिए हम लोग एड ए टैग का यूज़ करेंगे। एच रेफ में ये index dot P H P, क्योंकि यहाँ जब ब्रांड नेम में क्लिक करें तो पी एच पी मतलब इंडेक्स वाला ही ओपन होना चाहिए। Then यहाँ पर एक Bootstrap का क्लास लिखेंगे जो कि है नव बार ब्रांड। ये सारे Bootstrap के क्लासेस हैं जो कि हमें बेहतर लुक देते हैं। Then हमारा ब्रांड का नाम है ओ एस एम एस, या फिर आप लिख सकते हैं new O S M S. मैं ओ एस एम एस ही लिख रहा हूँ। मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद इसको हम लोग करते हैं रन करके एक बार देख लेते हैं। देखिए यहाँ ओ एस एम एस ऐसा लिखा हुआ आ रहा है। इसका फॉन्ट हम लोगों ने जो गूगल फॉन्ट डाउनलोड मतलब लिंक किया था उसको हम लोग इस ब्रांड में अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए हमें कस्टम सी एस एस में जाना है और यहाँ पर हमें लिखने की आवश्यकता पड़ेगी। इसको कमेंट से हटा देते हैं, अभी इसकी बारी आ गई है। हमारा जो क्लास है उसका हम लोग यूज़ करेंगे, जो Bootstrap का क्लास है navbar brand, then opening closing, और ये वाला मैं कॉपी करके इसमें इसके अंदर में डाल देता हूँ। इसको कीजिए सेव। सेव करने के बाद इसको रन करके दिखाता हूँ। इसका जो फॉन्ट का आप अभी ऐसा दिख रहे हैं, देख रहे हैं, अभी ये कुछ अलग सा लुक दिखने लगे। देखिए इसका लुक थोड़ा सा चेंज हो, मतलब फॉन्ट स्टाइल इसका चेंज हो गया, फॉन्ट फैमिली। इसका फॉन्ट साइज थोड़ा सा हम लोग इंक्रीज़ करते हैं। उसके लिए हम लोग फॉन्ट साइज सी एस लिखेंगे यहाँ, font size two E M. Save किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं। थोड़ा सा ये हमारा बड़ा हो गया, इसको बोल्ड कर दें। बोल्ड करने के लिए हम लोग सी एस लिखेंगे फॉन्ट वेट, यहाँ पर बोल्ड। सेव किया। सेव करने के बाद इसको करेंगे फिर से दोबारा से रिफ्रेश। इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है रिफ्रेश करने में। देखिए हमारा ये बोल्ड हो गया। अभी इसके नीचे यहाँ यहाँ पर हमें एक टैग लिखने की आवश्यकता है कि customer happiness is our aim, तो वह लिखते हैं। स्पैन टैग लिखेंगे। स्पैन टैग के अंदर हमें लिखना है Bootstrap का कुछ क्लास जो कि है क्लास नव बार टेक्स्ट। यहाँ पर स्पैन टैग के अंदर हम लिखेंगे कस्टमर Happiness happiness is our our aim. Save कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको कीजिए जी रन। देखिए हमारा ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जिन लोगों को थोड़ा सा शंका है मन में कि ये नव बार क्लास कहाँ से आया, ये नव बार एक्सपैंड एस एम क्या कर रहा है, ये पी एल फाइव क्या है, तो इसका मतलब ये है कि आपने Bootstrap पढ़ा हुआ नहीं है, आपको पढ़ना पड़ेगा पहले, तभी आप ये क्लास के जो ये बिल्ट इन बिल्ट इन क्लास में मिल रहा है Bootstrap से, उसका आप मीनिंग समझ पाएंगे। इसके बारे में अगर मैं डिस्कस करने लगूंगा तो फिर हमारा ये प्रोजेक्ट बहुत दिनों तक चलने लगेगा। ये बेसिक कोड है Bootstrap का। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें पहले से पता होंगी। अभी हमें बनाना है मेन्यू बार। मेन्यू बार का पूरा कोड मैं लिखूंगा, उसके बाद आपको एक बार दिखाऊंगा। पहले मैं मेन्यू बार का जो बटन है, जो टॉगल बटन होता है, मोबाइल पे आने पे छोटा सा हो जाता है, एक तीन लाइन जैसा बटन दिखने लगता है, वो सारी चीज़ें हम लोग इसमें बनाएंगे। सो बटन टैग, इसके अंदर हम लोग लिखेंगे टाइप, ये हमारा बटन टाइप का होगा। Then इसमें हम लोग क्लास लिखेंगे nav bar toggler, nav bar toggler, then data toggle equal collapse collapse. ये भी मैंने आपको बताया है बहुत ही डिटेल में कि किस तरीके से आप इस तरीके से का मेन्यू बार बनाते हैं Bootstrap का यूज़ करके। तो डेटा टारगेट इक्वल, यहाँ पर हम लोग has my menu, then closing button, closing button tag, और इस opening and closing button tag के अंदर में एक स्पैन टैग लिखेंगे, स्पैन टैग, और स्पैन टैग में हम लोग क्लास देंगे नव बार टॉगलर आइकन। जब आप जब आपको कुछ भी नहीं पता है, मतलब आपको ये क्या है, क्लासेस कैसे क्या काम करी, जब आपको कुछ भी नहीं पता है तो आपको ऐसा महसूस होगा कि मैं बस लिखता जा रहा हूँ, समझा नहीं रहा हूँ, मतलब खुद ही बना रहा हूँ, खुद ही समझ रहा हूँ, ऐसा आपको महसूस होगा। तो अगर आपको आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है तो इसका सिंपली मतलब इतना सा है कि आपने बेसिक्स मिस किए हैं, जो आप मुझे शुरू से फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप बीच में जंप मार कर आए हुए हैं। सो बटन हमारा बन गया। अभी हम लोग इसको सेव करें। सेव करके हम लोग इसको अगर रिफ्रेश करते हैं, इसको छोटा करें तो देखिए ये बटन हमें यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। तो ये बटन हमने तैयार कर लिया मोबाइल के लिए, छोटे स्क्रीन के लिए। अभी हमें अपना मेन्यू बनाना है। तो मेन्यू बनाने के लिए हम लोग एक पहले डिव बनाएंगे और इस डिव के अंदर हम लोग यू एल टैग बनाएंगे और इस यू एल टैग में हम लोग पहले कुछ क्लासेस लिखेंगे Bootstrap की। नव बार नव, और पैडिंग देंगे लेफ्ट में फाइव, ये ओ एल नहीं P L dash five padding दिया हमने। उसके बाद हमें यहाँ पर एक हम लोग अपना चीज़ कुछ लिखने का सकता है, इससे पहले हम लोग यहाँ पर क्लास लिखेंगे डिव में, जो कि होगा कोलैप्स नब बार कोलैप्स, और यहाँ पर एक हम लोग आईडी बनाएंगे, I D equal my menu. Okay, U L हमारा क्लोज हो गया। अब इसके अंदर हम लोग बनाएंगे एल I, L I कितना हमारा होना चाहिए, एक होम टैब होना चाहिए, एक सर्विस, एक रजिस्ट्रेशन, एक लॉगिन और एक कॉन्टैक्ट, यानी कि पांच होने चाहिए। फाइव लिखा और ये मैं फाइव टैग दे दे रहा। ये शॉर्टकट तरीका बनाने का। उसके बाद सभी में हमें क्लास इक्वल नव आइटम लिखने का आ सकता है। एक्चुअली ऐसे इसको नहीं लिखते हैं, एक हम लोग लिखते हैं then हम लोग उसको कॉपी करेंगे तो हमें ज़्यादा शॉर्टकट पड़ेगा। नव आइटम, और इस एल I के अंदर हम लोग एक ए टैग लिखेंगे, ए और ए का क्लोजिंग, then ए के अंदर एच रेफ होगा। पहला हमारा क्या होगा, पहला हमारा होगा इंडेक्स। ये हमने इसको गलत जगह लिख दिया हुआ है, हमें लिखना है इसके अंदर href equal index dot P H P. उसके बाद क्लास, इसमें लिखना है नव लिंक, नव लिंक, और यहाँ पर लिखना है हमें होम। बस इतना लिखना है। अभी हमने इसी को कॉपी पेस्ट करने का है, तो एक बार मतलब सर्विसेज के लिए, फिर दो बार, तीन बार, चार बार, कितना हो गया, पाँच हो गया। तो यहाँ से हमें बस चेंज करना है पेजेस को, जैसे कि ये हमारा होगा सर्विस पेज के लिए, तो हम लोग सर्विस सर्विसेज लिखेंगे और यहाँ पर हम लोग को सर्विस सेक्शन दे देंगे। ये नहीं होगा बल्कि सर्विस सेक्शन होगा। सेक्शन में सेक्शन को डिवाइड करेंगे तो सर्विस सर्विसेज, और ये वाला हमारा हो जाएगा क्या, रजिस्ट्रेशन। यहाँ पर हमें लिखना है रजिस्ट्रेशन। Then हमारा ये हो जाएगा क्या, लॉगिन। ये हमारा रिक्वेस्टर लॉगिन बनेगा, हम जो कि हमने अभी बनाया नहीं है तो मैं सिर्फ हैश करके छोड़ देता हूँ इसको। यहाँ पर सिर्फ नेम लिख देते हैं लॉगिन।
और कॉन्टैक्ट सेक्शन हमारा अभी बना नहीं है, ये सेक्शन हम लोग बनाएंगे कुछ ही देर में। ये हमारा कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट का सेक्शन बनेगा, अभी बनाया नहीं है मैंने। सो, यहाँ पर लिखेंगे कॉन्टैक्ट। बस इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको हम लोग देखते हैं कि अभी हमारा कहाँ तक पहुँचा हुआ है। इसको रन रिफ्रेश करते हैं, देखिए हमारा ये ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है। छोटा करते हैं, देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है, लेकिन ये हमारा टॉगल नहीं हो रहा, लेकिन नीचे ये आना चाहिए। जब आप इसको छोटा करें तो ये नीचे इस तरीके से मूव करना चाहिए, जो कि हो नहीं रहा। इसमें देखते हैं कि हमारा क्या इसमें प्रॉब्लम है। ओके, सो ये हमारा काम नहीं कर रहा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये काम नहीं कर रहा है, इसके पीछे वजह यह है कि हमने जावा स्क्रिप्ट को अभी तक इसमें लिंक नहीं किया। जो Bootstrap के जावा स्क्रिप्ट हैं, जे क्वेरी है, उसको हमने लिंक नहीं किया, इसी वजह से कोई भी इस तरह की चीज़ें काम नहीं कर रही। तो उसे मैं लिंक कर नहीं कर सकता। कहाँ लिंक करेंगे आप जावा स्क्रिप्ट को? जावा स्क्रिप्ट को आप सबसे नीचे लिंक करेंगे, यानी कि क्लोजिंग बॉडी टैग के ठीक ऊपर में। तो यहाँ पर हमें लिंक करने की आवश्यकता है। सो यहाँ पर मैं पहले कोड लिख देता हूँ, कमेंट लिख देता हूँ, bootstrap bootstrap JavaScript. आप चाहें तो सिंपली सिर्फ जावास्क्रिप्ट भी लिख सकते हैं, because यहाँ सिर्फ बहुत सारे जावास्क्रिप्ट होंगे। तो हम लोग यहाँ पर सिंपली जावास्क्रिप्ट लिख देते हैं। यहाँ पर हमें स्क्रिप्ट टैग यूज़ करने का सकता है, script tag S R C में हम लोग लिखेंगे जे एस फोल्डर के अंदर। पहले आपको ऑर्डर ध्यान में रखिएगा, पहले आपको जे क्वेरी ऐड ऐड करना है। तो जे क्वेरी मैंने ऐड कर दिया। जे क्वेरी के बाद आपको popper dot J S add करने का है, तो यहाँ पर J S popper dot min dot J S ये ऐड करना है। Then इसके बाद आपको ऐड करना है Bootstrap मिन। इसके बाद आपको ऐड करना है अपना फॉन्ट ऑसम का जावास्क्रिप्ट। तो जे एस फोल्डर के अंदर ही है all dot min dot J S. तो ये हमने सभी जावास्क्रिप्ट को इसमें लिंक कर दिया। ऑर्डर ध्यान में रखिएगा, पहले जे क्वेरी, फिर पॉपर डॉट मिन, फिर Bootstrap, फिर आपको फॉन्ट ऑसम ऐड करने का है। तो इतना कर दिया आपने, इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद वापस से देखते हैं कि ये हमारा काम कर रहा है या नहीं। इसको रिफ्रेश किया, छोटा किया, अभी देखिए ये काम करने लगा। लेकिन इसमें कुछ कमी है। कमी ये है कि इसका जो कलर है वो सही हमें उभर के आ नहीं रहा। अगर हम लोग अपना पुराना प्रोजेक्ट देखें, यहाँ पर ये वाला प्रोजेक्ट देखिए, इसमें वाइट कलर ये उभर के दिख रहा है हमें, लेकिन हमारे नए वाले में ये दिख नहीं रहा। तो हमें ये चेंज करने का सकता है। ये हम लोग चेंज करेंगे कस्टम सी एस एस से, अपना खुद का सी एस एस लिख कर। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक क्लास नेम की, जिससे हम लोग उसको उसको स्पेसिफाई कर सकें अपना खुद का। तो हमें चेंज किसका करना है, हमें चेंज करना है एल आई में जितने भी हैं, ये होम जैसे कि है आपका, सर्विसेज है इसको। तो यू एल में हम लोग एक क्लास लिख देते हैं यहाँ पर, कस्टम डैश नव मैंने लिए लिखा। इसको सेव कीजिए, कस्टम सी एस एस में आइए और यहाँ पर हम लोग चेंज करेंगे क्या, मैं मैं यहाँ कमेंट लिखता चलता हूँ इसमें भी ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो। इसमें हम लोग क्या करें, चेंज, इसमें हमने चेंज किया brand font, brand name font, और हम लोग यहाँ पर change navigation colour, navigation colour, या फिर आप इसको मेन्यू कलर भी कह सकते हैं, डॉट नब बार, उसके बाद माय मेन्यू, ये <laughs> लिखने में बड़ा ही लग रहा है अजीब सा मुझे। Then नव नव आइटम, इतना स्लो स्लो मैं लिखता नहीं हूँ ये सारी चीज़ें, लेकिन लिखनी पड़ रही हैं। Then इसमें हम लोग अपना कलर चेंज करेंगे तो कलर प्रॉपर्टी, और यहाँ पर हम लोग कलर देंगे वाइट, यानी कि एफ एफ एफ। इसको सेव कीजिए, सेव करने के बाद इसको आप रिफ्रेश कीजिए, ये वाला देखिए वाइट वाइट हो गया, बट इसका हॉवर इफेक्ट हमारा गड़बड़ हो गया। इसमें जब आप इसको माउस को लेकर जाएं तो ये थोड़ा सा डार्क होना चाहिए, अलग कलर अलग फ्लेवर देना चाहिए, तो इसको ठीक कर लेते हैं। इसी में करते हैं हम लोग, हमें बस इसमें क्या करना है, इसमें हॉवर शूट लगाना है, यहाँ पर हमें हॉवर लगाना पड़ेगा। और इसमें जो कलर हम लोग देंगे वह है F zero A A B one. इसको कर दीजिए सेव। सेव करने के बाद इसको करते हैं रिफ्रेश और देखते हैं, देखिए अभी हमारा सही तरीके से काम कर रहा है। तो ये हमने किया, हमने क्या किया यहाँ पर, पहले नव बार को टारगेट किया, फिर नव बार को पहले किया, तो नव बार आप देखा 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 ये मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए पहले यहाँ आया, फिर इसके बाद हमने टारगेट किया इस आईडी को, इस डिव को, इस आईडी के द्वारा हमने टारगेट किया। फिर इसके अंदर हम लोग गए कस्टम नव में, यानी कि इस यूएल में, यूएल के अंदर हम लोग गए नव आइटम में, यानी कि हम लोग चले गए कहाँ पर, हम लोग नव एल आई के अंदर चले गए। एल आई के अंदर हम लोगों ने टारगेट किया ए को, यानी कि मोर स्पेसिफिकली इसको हम लोग कहते हैं। इससे क्या होता है, इससे हमारा वेटेज बढ़ता है, प्रायोरिटी बढ़ती है, तो हमें ये चेंज होकर दिखाई देता है। तो हमारा कुछ हद तक काम ख़त्म हो गया, यहाँ तक का काम हमारा ख़त्म हो गया। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें ये जो इमेज है ये इमेज लगाना है और ये सारे काम करने हैं। चलिए इसको देख, जब तक जब तक पीएचपी शुरू नहीं हुआ तब तक ये लगेगा कि यार क्या देख रहे हैं, लेकिन पीएचपी शुरू होते ही इसमें फिर मज़ा आना शुरू हो जाता है, because वहाँ लॉजिक का काम आने लगता है। ये तो ऐसे ही सिंपल सा है।
सो, यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे जंबोट्रॉन Bootstrap का। तो यहाँ से हमारा जंबोट्रॉन स्टार्ट होता है। तो यहाँ मैं कमेंट में लिख देता हूँ jumbo start header jumbotron, start header jumbotron. यहाँ हम लोग लिखेंगे header, header opening and header closing. पहले क्लोजिंग लिख लीजिएगा, header opening and header closing. इसके बाद इसको नीचे करना है और हमें यहाँ कुछ क्लासेस लिखने का सकता है इस हेडर टैग में। तो Bootstrap का क्लास है जंबोट्रॉन, हमें ये जंबोट्रॉन बनाना है, जंबोट्रॉन। उसके बाद इसमें हमें एक इमेज भी देना है। अभी अगर मैं इसको सेव करूँ इस तरीके से, इतना लिखकर सेव करके इसको रन करूँ तो आपको दिखाई देगा यहाँ पर कि इस तरीके से एक जंबोट्रॉन का ये जो पीछे आपको दिखाई दे रहा है ग्रे कलर में, वैसा कुछ आपको दिखाई दे रहा है। हमें वहाँ एक इमेज लगाने की ज़रूरत है। इमेज लगाने के लिए हम इनलाइन स्टाइल लिखेंगे सी एस एस का, स्टाइल बैकग्राउंड इमेज हमें लगाना है। तो बैकग्राउंड इमेज और यू आर एल इसका देंगे हम लोग। हमारे पास है ये इमेज। इमेज फोल्डर में आप देखेंगे एक banner one dot J P E G image है हमारा, उसे हमें लगाना है। तो मैं लिखूंगा images slash banner one dot J P E G, ये हमने लगाया। Then हमें यहाँ सेमी कोलन देकर इसको बंद करना है और इसको सेव करना है। उसके बाद इसे हम लोग रिफ्रेश करके देखेंगे कि क्या होता है। रिफ्रेश किया तो हमें यहाँ पर ये इमेज दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं लाल टोपी के साथ है हमारा इमेज जो है वह ये वाला है। तो सिर्फ इसका छोटा सा थोड़ा सा एक लाल टोपी दिखाई दे रहा है, हमें उसे सेटअप करने की ज़रूरत है, इमेज को हमें रिस्पॉन्सिव बनाने की ज़रूरत है, उसको बेहतर करने की ज़रूरत है। उसके लिए हम लोग यहाँ पर एक क्लास बनाते हैं अपना कस्टम सी एस एस लिखने के लिए। मैंने क्लास का नाम लिख दिया है बैक इमेज, आप कुछ भी लिख सकते थे। Then इस कस्टम क्लास का यूज़ करके हम लोग यहाँ पर कस्टम सी एस एस लिखेंगे। यहाँ पर पहले मैं क्या करता हूँ, कमेंट लिख देता हूँ जिसमें मैं लिखूँगा मैं make header image responsive responsive. उसके बाद इसमें लोग कुछ प्रॉपर्टीज हमें लिखने की आवश्यकता पड़ेगी। डॉट बैक इमेज क्लास में पहला प्रॉपर्टी हम लोग लिखेंगे बैकग्राउंड साइज, हम लोग चेंज करेंगे बैकग्राउंड साइज हमें इसे कवर कर देना है। कवर करके अगर मैं इसको सेव करके और इसको रन करूं, मतलब इफेक्ट तो हुआ साइज़ का, लेकिन ये प्रॉपर आपको दिखाई नहीं दे रहा। अब इसका मैं हाइट वगैरह चेंज करेंगे तो हमें ये दिखाई देगा। हाइट इसका नहीं है, इसी से दिखाई नहीं दे रहा। जैसे कि मैं इसका अगर हाइट चेंज करता हूँ, मीन हाइट इसका मिनट में कर देता हूँ नाइन्टी वी एच। और इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद इसको मैं अगर रिफ्रेश करूँगा तो अभी आपको दिखाई दे रहा है। अभी हम इसमें भी और भी कुछ चेंज करने कर सकता है, लाइक इसका पोजीशन हमें सेंटर में करना हो, सेंटर में नहीं है तो बैकग्राउंड पोजीशन सेंटर में करना है, बैकग्राउंड सेंटर सेंटर। इसके अलावा इसमें हम लोग बैकग्राउंड रिपीट, ताकि हमारा इमेज रिपीट ना हो जाए बड़े स्क्रीन पर जाकर, इसे हमें बैकग्राउंड रिपीट में नो रिपीट करने की ज़रूरत है, तो मैंने नो रिपीट कर दिया। Then हम लोगों ने साइज तो दे दिया हमें, इसका सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको हम लोग अगर रिफ्रेश करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर रेडियस है। यहाँ पर देखिए ये कोना में जो आपको दिखाई दे रहा है, कोने में ये घुमा हुआ है, राउंडेड किया हुआ है, तो रेडियस हमें हटाना पड़ेगा वरना ये अच्छा दिखेगा नहीं। इसको रेडियस हटा देते हैं, ज़ीरो कर देते हैं। बॉर्डर रेडियस जो दिया हुआ है वो जम्बोट्रॉन का दिया हुआ था, उसे हमें हटाना है, तो border radius zero P X कर देते हैं। Then अभी हम लोग इसको रिफ्रेश करेंगे, देखिए अभी ये हमारा पूरा रेक्टेंगल के शेप में हो गया। ये इमेज ऊपर से अंदर चला गया है, घुस गया है हमारे मेन्यू बार में, तो इसको हम लोग मार्जिन देकर नीचे करेंगे। तो हम लोग टॉप मार्जिन देते हैं इसमें, मार्जिन टॉप, इसमें लोग मार्जिन टॉप देते हैं सेवेंटी फोर पी एक्स। इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं, देखिए हमारा ये नीचे चला आया। आप चाहें तो इसको और नीचे कर सकते हैं, आप अकॉर्डिंग टू इमेज, इमेज जैसा है आपका उसके अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हैं। ये और भी नीचे किया जा सकता है, बट इतना काफ़ी है। वह मोबाइल व्यू में जाएगा तो ऊपर नीचे तो होगा ही। ये जो हमारा इमेज है ये रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। देखिए इमेज मोबाइल के व्यू में भी ये हमारा ठीक से काम कर रहा है। ओके, सो मोबाइल में भी अच्छे से दिखेगा और आपको दिखेगा लैपटॉप में भी। और बड़ा स्क्रीन है, टीवी वगैरह पचास आजकल बड़े बड़े स्क्रीन में प्रोजेक्टर में देखते हैं लोग, तो उसमें भी आपको रिस्पॉन्सिव है तो अच्छे व्यू में दिखाई देगा। वापस से अपने कोड में आते हैं और यहाँ पर हमें और क्या चाहिए, यहाँ पर हमें हेडिंग चाहिए। अपना जो हमारा इमेज के ऊपर जो हेडिंग लिखा हुआ रहता है, याद नहीं है तो मुझे दिखाना पड़ेगा आपको सैम्पल, हमारा जो पुराना प्रोजेक्ट है वो रन करके। देखिए ये वाला, तो हमें इसमें ये welcome to O S M S लिखने का सकता है, ये customer happiness is our aim, और ये दो बटन्स बनाने का सकता है। तो ये सारी चीज़ें हमें करनी है यहाँ पर इसके अंदर में। तो हेडर के अंदर हम लोग एक डिव बनाते हैं। इस डिव में हम लोग क्लास लिखेंगे। अब इसमें कोई क्लास लेने की आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत पड़ेगी तो लिखेंगे। डिव बनाए हमने, डिव के अंदर में हम लोग सारी चीज़ें रखेंगे। जैसे कि एक एच वन हमें बनाना है, एच वन में हम लोग लिखेंगे क्या, welcome to O S M S. Then हमारा एक पी बनेगा, पी में हम लोग लिखेंगे customer customers happiness is our aim. उसके बाद हमें बटन्स बनाने हैं, बटन्स में क्लिक होना चाहिए तो हमें ए को बटन बनाना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसमें कुछ भी नहीं, हैश रख देता हूँ और यहाँ पर हम लोग इसको चेंज करेंगे, क्लास इसका देंगे बटन, वरना ये लिंक के तौर पर हमें दिखाई देगा। So B T N B T N success, ये मैं ग्रीन कलर का बटन देगा और मार्जिन देंगे हम लोग four, margin right M R का मतलब होता है। Then इसमें नाम लिख देते हैं लॉगिन। एक और हमें बटन बनाना है साइन अप का, तो ए, और यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं हैश दे देता हूँ। इसमें चेंज करेंगे हम लोग इसको, इसमें भी क्लास में लिखना है बी टी एन और ये हमारा रेड कलर में होना चाहिए, तो इसका हम लोग बी टी एन डेंजर लिखेंगे और इसका भी हम लोग मार्जिन राइट देंगे कितना, फोर, और यहाँ पर हम लिखना है साइन अप। इसको सेव कीजिए, सेव करने के बाद देखते हैं कि कैसा इसका लुक दिखता है। इसको हमने किया रिफ्रेश, देखिए हमें welcome to O S M S, customer happiness is our aim और दो बटन्स दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल वैसे ही दिख रहा है। वो मैं पुराना प्रोजेक्ट रन करके देखता हूँ। कलर हमें चेंज करने का सकता है, हमें ये जो हमारा ब्लैक में उसमें रेड करने का सकता है, साथ में इसमें ये सारा हमें अपर केस में करना है और इसको थोड़ा फॉन्ट वगैरह हमें ठीक करना पड़ेगा। चलिए ये सारे काम करते हैं धीरे धीरे। तो एच वन में पहले आते हैं, एच वन में क्लासेस ऐड करते हैं। एच वन का क्लास एक होगा, हमें अपर क्लास में करना, मतलब अपर केस में करना है, तो हमारा एक क्लास है टेक्स्ट अपर केस, इससे हमारा अपर केस में हो जाएगा। मैंने सेव किया इसको, सेव करने के बाद इसको हम लोग रिफ्रेश करें तो ये हमारा अपर केस में हो गया सब। आप इसको यहाँ पर लिख सकते थे मैनुअली, लेकिन उस इससे भी काम हमारा हो जा रहा है। इधर में लाल कलर में करना है तो हमें टेक्स्ट डेंजर यहाँ कलर चेंज करना पड़ेगा। ये सारे Bootstrap के क्लासेस हैं। डेंजर डेंजर टेक्स्ट डेंजर लिखा तो ये हमारा लाल कलर में हमें दिखने लगेगा। देखिए दिखाई दे रहा है। अभी इसको बोल्ड करने का सकता है, मतलब थोड़ा सा फॉन्ट हमारा बोल्ड में दिखना चाहिए। हम इसके लिए हम लोग क्लास ही करेंगे फॉन्ट वेट बोल्ड, इसको कर दीजिए सेव। सेव करने के बाद इसको करते हैं जी रन, तो देखिए हमारा ये हो गया। अभी हमें नीचे वाला ये जो इसको करते हैं ठीक। सो, इसके लिए क्लास लिखेंगे, इसका क्लास लिखेंगे हम लोग फॉन्ट इटैलिक, इसको इटैलिक बनाना, फॉन्ट इटैलिक। सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको करते हैं रन। ओके, पुराना वाला मैं प्रोजेक्ट एक बार देखना चाहता हूँ, तो इसका थोड़ा सा फॉन्ट साइज बड़ा है किया हुआ, और ये टॉप से मार्जिन लगा हुआ है ऊपर से। ये पुराना वाला है, ये नया वाला भी हम लोग बना रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें अचीव करने का सकता नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, बट हमें देखिए एग्जैक्टली उसके जैसा व्यू लेना है तो हमें इसको करना पड़ेगा। फिर इसका फॉन्ट मैं बड़ा करता हूँ, यही क्लास यूज़ कर दें। हालांकि ये क्लास हमें यूज़ नहीं करना चाहिए, बट फिर भी मैं यूज़ कर रहा हूँ because मुझे नहीं लगता कि मुझे लगता है कि फॉन्ट इटैलिक जहाँ भी हो फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। तो हम लोग हेडर इमेज का जो सब टाइटल है, हेडर इमेज सब टाइटल जो है, सब टाइटल उसका हम लोग फॉन्ट चेंज कर रहे हैं, फॉन्ट साइज। इसके लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं ये वाले क्लास का। आप अपना कस्टम क्लास लिख के करते तो ज़्यादा बेहतर होता है, यानी कि यहाँ पर एक आप इस तरीके से लिखते हैं कि पी क्लास या फिर पी क्लास, इस तरीके से पी क्लास यहाँ पर लिखते हैं तो ज़्यादा बेहतर होता है, वो बेहतर अप्रोच होता है। Because आप कहीं भी यूज़ करेंगे फॉन्ट इटैलिक तो उसका ये असर आपको देखने को मिलेगा जो आप यहाँ पर लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर फॉन्ट साइज लिख दे रहा हूँ, आप चाहें तो उसको अलग भी कर सकते हैं। फॉन्ट साइज लिखा कितना, ट्वेंटी फोर पी एक्स, और मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद हम लोग रिफ्रेश करते हैं, हमारा ये फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ से मार्जिन देने का सकता है ऊपर से, तो पूरे डिव को हमें नीचे करने का सकता है, यानी कि मार्जिन देना है टॉप से। तो हम लोग यहाँ पर एक क्लास बना लेते हैं डिव में ही, मेन हेडिंग, और ये वाला क्लास जो है इस पर हम लोग सी एस एस लिखेंगे। तो यहाँ पर आइए, इस क्लास के लिए सी एस एस लिखिए। यहाँ पर हम लोग कमेंट में लिख देते हैं कि margin for welcome to O S M S. जैसे भी आपको समझ में आए वैसा आप कमेंट लिख सकते हैं। हमें मार्जिन देना है, margin top fifty P X, मैंने फिर भी लिखा, सेव किया। सेव करने के बाद इसको हम लोग रिफ्रेश करेंगे। देखिए हमारा अभी मोबाइल व्यू के लिए हमें ये ऐसा दिखाई दे रहा है। हमें मोबाइल व्यू के लिए भी इसको सेट करने का सकता है, because ये अच्छा दिख नहीं रहा मोबाइल में। देखिए पुराना जो हमारा प्रोजेक्ट है वह मोबाइल में कैसे दिखता है, देखिए वह यहाँ बीच में चला आता है, लेकिन हमारा ये वाला जो है ये ऐसे काम नहीं कर रहा, ये यहीं पर लटका हुआ। सो मोबाइल व्यू में इसको चेंज करने के लिए हमें मीडिया क्वेरी लिखने की आवश्यकता पड़ेगी। तो मीडिया क्वेरी लिखेंगे, उसके लिए हमें एक क्लास और बनाना यहाँ पड़ेगा। तो डिव को हमें चेंज करना है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ माई क्लास, और इस माई क्लास के लिए मीडिया क्वेरी लिखेंगे। यहाँ पर मीडिया क्वेरी हमेशा सबसे नीचे लिखना है, जो भी लिखेंगे आप अब इसके ऊपर लिखेंगे। ये हमारा मीडिया क्वेरी है। मीडिया क्वेरी किसके लिए, यहाँ पर हम लोग कमेंट बाद में लिखेंगे, पहले डॉट my class. क्या करना है, मार्जिन करना है। मार्जिन करना है कहाँ से मुझे समझ में आया, मुझे यहाँ से समझ में आया। देखिए ये जो है ये और नीचे होना चाहिए और ये सेंटर में होना चाहिए, ताकि आपको ये ऐसा दिखाई दे। ये नीचे है, ये हमारा पुराना प्रोजेक्ट, ठीक है, ये हमारा नया वाला। तो हमें मार्जिन देना है टॉप से और ज़्यादा, तो मार्जिन टॉप कितना देना है, तीन सौ पचास पी एक्स देने से ठीक रहेगा। Then हमें टेक्स्ट अलाइन भी करना है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर में करना है। सेव कीजिए इसको। ये अभी असर दिखेगा नहीं because ये मीडिया क्वेरी है, तो आपको मतलब असर दिखेगा बट ये पूरे में चला आएगा, मतलब मोबाइल में भी चला आएगा और आपका पीसी में भी चला आएगा। जबकि हमें सिर्फ मोबाइल में चाहिए, तो मोबाइल में चाहिए तो आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि कितने साइज़ पे आना चाहिए। तो उसके लिए हम मीडिया क्वेरी लिखते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है media only screen and max width, जब max width six hundred P X. Okay, हमने मीडिया क्वेरी लिख दिया, मीडिया क्वेरी ओपनिंग यहाँ, क्लोजिंग यहाँ, और ये क्लास का ओपनिंग यहाँ, क्लोजिंग यहाँ। इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं। होपफुली आप लोगों ने मेरा मीडिया क्वेरी का वीडियो देखा होगा, आपको समझ में आ गया होगा। अभी ये सिस्टम में ऐसे दिखेगा बट मोबाइल में आते ही ये सेंटर में चला आएगा। मार्जिन हो जाएगा कितना, तीन सौ पचास टॉप से, और ये टेक्स्ट लाइन सेंटर हो जाएगा। ये मोबाइल में होगा। तो यहाँ तक का काम हमारा ख़त्म हो जाता है। ये हमारा बन गया। यहाँ इसका कमेंट हम लोग मेंटेन कर देते हैं, और इसमें मुझे लगता नहीं कि कुछ भी करने का सकता है, तो कमेंट मेंटेन कर देता हूँ मैं। यहाँ पर हमारा जंबोट्रॉन एंड हो रहा है, इसको मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पेस्ट, और यहाँ पर स्टार्ट की जगह कर देते हैं एंड, एंड हेडर जंबोट्रॉन। अभी हमें क्या बनाना है, इसके नीचे अभी हमें बनाना है पुराना वाला, देखता हूँ मेरे दिमाग से उतर गया पुराना वाला प्रोजेक्ट देखते हैं, इसलिए पुराना वाला प्रोजेक्ट मैंने साथ में रखा हुआ है। अभी हमें बनाना है इसमें, ये हमारा बन गया, यहाँ तक का हमारा काम खत्म हो गया। हमें बनाना है ये वाला सेक्शन। Then हम लोग बनाएंगे ये our service का सेक्शन। Then बनाएंगे क्रिएट अकाउंट। क्रिएट अकाउंट में हमें एक फॉर्म बनाने की आवश्यकता पड़ेगी। Then happy customer, उसके बाद कॉन्टैक्ट अस में यहाँ भी एक फॉर्म बनाना पड़ेगा। फिर नीचे हमारा फुटर रहेगा। तो पहले ये वाला बना लेते हैं, ईजी है ये वाला, जल्दी बन जाएगा। एक डिव डिव लिखते हैं, डिव का क्लास देंगे कंटेनर। अब ये कंटेनर क्या है, Bootstrap का क्लास है। तो तुमने Bootstrap पढ़ा होगा तो आपको पता होगा ये कंटेनर करता क्या है। कंटेनर लिखा, कंटेनर के अंदर में हम लोग यहाँ हमारा इंट्रोडक्शन सेक्शन है, कमेंट थोड़ी देर में लिखेंगे। एक डिव बनाते हैं और और इस डिव में हम लोग जंबोट्रॉन लिखेंगे, because वहाँ से इमेज बैकग्राउंड में आपको दिख रहा था, इमेज नहीं था वो, इमेज जैसा ही कुछ ग्रे कलर में देखने को मिलता है। यहाँ पर देखिए, मैं आपको पुराना प्रोजेक्ट में लेकर चलता हूँ, आपको समझ में आना चाहिए कि क्या करने वाले हैं। देखिए ये वाला जो बैकग्राउंड आपको दिखाई दे रही है हमें जंबोट्रॉन से मिलता है, तो ये वाला हमें चाहिए, इसीलिए हमें यहाँ पर भी जंबोट्रॉन यूज़ करना पड़ेगा।
तो जंबोट्रॉन लिख दिया। उसके बाद एक हमारा O S M S service के लिए एच थ्री हेडिंग यूज़ करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं हम लोग O S M S services. इसमें क्लास दे देते हैं एक, जो कि हमें सेंटर में चाहिए, तो text centre, text centre save कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको हम लोग करते हैं जी रन। हमारा पुराना प्रोजेक्ट है ये, ये हमें मिल गया O S M S services. अभी हमें इतना दूर तक दिखाई दे रहा है भाई, अभी हमें ये वाला टेक्स्ट, डमी टेक्स्ट यहाँ लिखने का आ सकता है। तो इसके लिए हम एक पैराग्राफ बनाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे अपना टेक्स्ट। तो टेक्स्ट मैंने पहले से कॉपी करके रखा हुआ है, बस मुझे यहाँ पर पेस्ट करने का साथ तो मैंने पेस्ट कर दिया टेक्स्ट पूरा। इसको हमें ठीक करने की आवश्यकता पड़ेगी। ओके, सो टेक्स्ट हमने ठीक कर लिया। सेव करते हैं इसको वापस से। सेव करने के बाद इसको करेंगे जी रन। तो ये हमारा नया वाला है प्रोजेक्ट, इसको रिफ्रेश करते हैं, हमें यहाँ पर अपना टेक्स्ट दिखाई दे रहा है और ये हमारा पुराना वाला है। ठीक है, इसके जैसा यहाँ पर हमें मिल गया। हमारा ये सेक्शन ख़त्म हो गया। अभी सब कुछ ईजी ईजी हो जाएगा। अब उसके बाद हमें ये our services बनाना है। इसके लिए हम लोगों ने फॉन्ट ऑसम यूज़ किया। ये जो आइकन्स आप देख रहे हैं ये फॉन्ट ऑसम के हैं, तो हमें ये वाला चाहिए होगा, तो ये बनाते हैं। ये वाला सेक्शन बनाने के लिए हम लोग पहले इसमें हम लोग कमेंट्स मेंटेन कर लेते हैं। ये हमारा इंट्रोडक्शन है, स्टार्ट स्टार्ट इंट्रोडक्शन सेक्शन, और हमारा ये स्टार्ट। इसको कॉपी करके हम लोग करेंगे पेस्ट नीचे यहाँ पर। यहाँ कहाँ ख़त्म होता, ये हमारा ख़त्म होता है यहाँ पर, ये एंड हो गया कंटेनर हमारा, ये इन इंट्रोडक्शन सेक्शन, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं कंटेनर, because आपको पता रहेगा कि कंटेनर आपने यहाँ पर एंड कर दिया। जो कंटेनर था ये हमारा यहाँ पर एंड हो गया, ख़त्म हो गया काम। अभी हमें बनाना है अपना सर्विस का सेक्शन, यानी कि पुराने प्रोजेक्ट में देखें तो ये वाला, ये O S M S service का इंट्रोडक्शन था, इंट्रोडक्शन हमने दे दिया। अभी हमें our services ये वाला सेक्शन बनाने का सकता है, तो इसके लिए हमें फॉन्ट ऑसम की आवश्यकता पड़ेगी। तो फॉन्ट ऑसम में आएंगे थोड़ी देर में, पहले हम लोग शुरू तो कर लें। इसको नीचे करता हूँ मैं थोड़ा सा, यहाँ से कमेंट, यहाँ से हमारा शुरू हो रहा है स्टार्ट सर्विसेज सेक्शन, और सबसे पहले हम लोग एक डिव बनाएंगे। इस डिव में हम लोग क्लास देंगे कंटेनर, कंटेनर, then इसमें एक एच टू बनाएंगे। एच टू में हम लोग लिखेंगे our services उसके बाद इसमें एक भी इतना बनाकर देखते हैं, सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश कीजिए, आपको यहाँ पर दिखाई देगा, देखिए our services नीचे लिखा हुआ। ये हमें बीच में चाहिए, सेंटर में चाहिए, और इसमें हमने बस हमें ये बीच में चाहिए, तो इसमें ये जो our services है ये हमें बीच में चाहिए, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर इस डिव में लिख सकते हैं कि टेक्स्ट सेंटर, टेक्स्ट सेंटर। मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद वापस से इसको रिफ्रेश कीजिए, आपको बीच में आकर मिलेगा। ये जो कुछ भी लिखेंगे सब बीच में ही होगा, because इस डिव के अंदर में ही हमें लिखना है। तीन आइकन्स हैं हमारे, तो एक रॉ बनाते हैं और तीन कॉलम बना लेंगे। जो Bootstrap का अपना ग्रिड सिस्टम है उसका मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो एक डिव और इस डिव का क्लास लिखेंगे रॉ, और इसका मार्जिन देंगे हम लोग फोर, मार्जिन टॉप। इसके अंदर पहला कॉलम बनाएंगे, इसके लिए डिव लिखते हैं, इसका क्लास देंगे। बारह होते हैं तो चार चार का कॉलम बनाते हैं, कॉल एस एम में फोर, और बस इतना ही लिखते हैं। इसी का हम लोग कॉपी पेस्ट कर सकते हैं क्या, एक बना लेते हैं फिर सबका कॉपी पेस्ट कर देंगे, ईजिली हो जाएगा। क्या करना है हमें, ए हमें लिखना है, हमें यहाँ फॉन्ट ऑसम की आवश्यकता पड़ेगी, तो फॉन्ट ऑसम में हमें जाना पड़ेगा। हमें ये वाला आइकन चाहिए, ये वाला आइकन चाहिए, ये वाला आइकन चाहिए, तो कहाँ से मिलेगा, ये मिलेगा हमें फॉन्ट ऑसम से। फॉन्ट ऑसम की वेबसाइट में आप जाकर उसको सर्च कर सकते हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, लेकिन मुझे पहले से पता है तो मैं वहाँ पर जाकर टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, मैं आपको डायरेक्ट लिख कर दिखा देता हूँ। ए लिखना है, ये आई मिलेगा आपको वहाँ पर, इसका ओपनिंग एंड क्लोजिंग लिख देता हूँ। Then यहाँ ये जो क्लासेस हम लोग लिख रहे हैं ये सारे फॉन्ट ऑसम के क्लासेस हैं, एफ ए एस और F A dot slider, sorry slider नहीं, टी वी, पहले टी वी वाला है, टी वी। सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको आप रिफ्रेश कीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको दिखा देगा छोटा सा अभी है, इसको बड़ा करेंगे हम लोग, इसको बड़ा करते हैं। देखिए इसका साइज हम लोग बड़ा करेंगे, F A eight X, eight X, मैंने इसको एट आठ गुना बड़ा कर दिया। रिफ्रेश करेंगे, देखिए ये बड़ा होकर मिलेगा। हमें मार्जिन देने का सकता है because ये नीचे से चिपक रहा है, तो बॉटम में मार्जिन देना है, तो हमें एम बी फोर, ये हमारा Bootstrap का क्लास है, एम बी फोर लिखा मैंने। ये आपको याद करने का सकता नहीं पड़ेगा, जैसे प्रैक्टिस करेंगे ना वैसे वैसे आपको याद हो जाएगा। देखिए अभी मार्जिन आ गया हमारा। इसके नीचे हमारा क्या लिखा हुआ है, इसके नीचे लिखा हुआ हमारा इलेक्ट्रॉनिक अपील है, और हमें ग्रीन कलर में भी चाहिए, तो ग्रीन कलर के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेक्स्ट सक्सेस लिख देंगे, और हमें टेक्स्ट भी चाहिए तो एच फोर यहाँ पर हमें चाहिए इलेक्ट्रॉनिक। सेव किया मैंने इसको, सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं, देखिए ग्रीन कलर में और हमारा ये लिखा हुआ आ रहा है। ये ये दोनों चिपक रहा है, यानी कि हमने जो ये लिखा टेक्स्ट ये और ये इमेज, इमेज नहीं वो आइकन है, दोनों चिपक रहा है। तो हम लोग इसको क्या करते हैं, उसको हम लोग मार्जिन दे देते हैं, एच फोर में टॉप मार्जिन दे देते हैं, class equal M T four. तो ये दोनों अलग अलग आएगा। मैंने इसको सेव किया, सेव करने के बाद रिफ्रेश किया, देखिए अब ये थोड़ा सा डिफरेंट डिस्टेंसेस में आ गया। अभी ऐसे ही हमें दो और बना लेना है और बस हमें आइकन चेंज करने का है। तो सिंपली क्या करना है, ये वाला कॉलम आपको कॉपी करना है, सेम रॉ में रहना है, और यहाँ पर एक बार पेस्ट कीजिए, एक बार और पेस्ट कीजिए, दो बार पेस्ट कर दिया। एक तो टीवी का आइकन रहेगा, दूसरा हमारा चेंज होना है, दूसरा चेंज होकर हमारा हो जाएगा स्लाइडर। तो एफ ए स्लाइडर्स एच, ये जो क्लास है ये फॉन्ट ऑसम का, ये हमने नहीं लिखा हुआ है, वहाँ से बस हमने देख लिया हुआ है। और इसका हम लोग सक्सेस नहीं, इसका टेक्स्ट प्राइमरी ये ब्लू कलर में चाहिए, तो मैंने इसका कलर चेंज कर दिया। ये हमारा टेक्स्ट प्राइमरी, ये हमारा Bootstrap का क्लास है। ये क्लास एफ एस और एफ ए स्लाइडर्स एच ये और एफ ए एट एक्स ये हमारा फॉन्ट ऑसम का क्लास है, और टेक्स्ट प्राइमरी हमारा Bootstrap का क्लास है। तो ये लिखा मैंने, यहाँ पर हमें ये चेंज करने का सकता है, नेम चेंज कर देते हैं प्री प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। उसके बाद हमारा तीसरा जो है, तीसरा आइकन हमारा क्या है, सी ओ जी एस, और इसको चेंज करना है कलर हमारा इन्फो कलर में, और यहाँ पर हमें लिख देना है टेक्स्ट फॉल्ट रिपेयर रिपेयर। इसको सेव कीजिए, सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश कीजिए, देखिए तीन हमारा आ गया सेम टू सेम। वैसे अच्छा सा जो बना हो उसको देख लीजिए। यहाँ पर देखिए एक लाइन है हमारा यहाँ नीचे में, तो ये लाइन भी अगर आपको देना है, बॉर्डर देना है, तो आपको ये पूरा डिव में देना है। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे बॉर्डर बॉटम, कहाँ पर, कंटेनर में, यहाँ पर लिखना है बॉर्डर बॉर्डर बॉटम। सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद रिफ्रेश करें, यार कितना रिफ्रेश करना पड़ता है। रिफ्रेश किया तो नीचे यहाँ पर आपको अभी दिखाई नहीं दे रहा, बट यहाँ पर आ गया हमारा। तो आगे बढ़ेंगे तो दिखाई देगा। तो सर्विस का काम हमारा यहीं पर ख़त्म हो जाता है। हम लोग इसको कमेंट से मेंटेन कर देते हैं। ये वाला हमारा ख़त्म, ये वाला ख़त्म, यानी कि यहाँ पर हमारा ख़त्म हो जाता है। End service section container, container ख़त्म हो गया। यहाँ जो शुरू हुआ कंटेनर के साथ वह यहाँ पर ख़त्म हो गया। तो ये सेक्शन हमारा बन गया। अभी हमें रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाना है। इसके नीचे आएंगे बने वाले के यहाँ पर, तो देखिए ये वाला हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, ये हमें बनाने की आवश्यकता है। तो चलिए ये वाला बनाते हैं। आप कमेंट पहले लिख देता हूँ, यहाँ हमारा रजिस्टर स्टार्ट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, और यहाँ एक हमें कंटेनर बनाने की आवश्यकता पड़ेगी, डिव क्लास कंटेनर, कंटेनर हमें पैडिंग देना है ऊपर से, पैडिंग टॉप फाइव। इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद रिफ्रेश करके देखते हैं नया वाला प्रोजेक्ट। रिफ्रेश किया, देखिए हमें यहाँ पर अब ये बॉर्डर दिखने लगा है। आपको आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, लेकिन आप जब बनाएंगे तो आपको अपनी स्क्रीन पर दिखेगा, वीडियो में मे भी ना दिखे क्योंकि बहुत पतला सा। ओके, हेडिंग देते हैं इसका। हेडिंग, इस सेक्शन का हेडिंग हम लोग देंगे एच टू से, जिसमें लिखा हुआ क्रिएट एन अकाउंट। सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश कीजिए। दोनों को साइड बाय साइड रख के कर, कर तो सकता हूँ लाइव, लेकिन छोटा हो जाएगा, इतना छोटा हमें आपको देखना पड़ेगा, तभी तो दोनों साइड बाय साइड होगा। मैं जब खुद का डेवलप करता हूँ तो मैं दो स्क्रीन मेरे पास है, तो मुझे ऐसा करना नहीं पड़ता है रिफ्रेश नीचे ऊपर नीचे ऊपर। खैर कोई बात नहीं, हम लोग इसमें मैनेज कर लेंगे। इतना सेंटर में करने का सकता है तो क्लास लिखते हैं text center, text center. Save कीजिए, ये हमारा टेक्स्ट टेक्स्ट हमारा सेंटर में चला आएगा। उसके बाद एक रॉ बनाएंगे। रॉ बनाने के बाद हम लोग उसमें कॉलम वाइज रॉ बनाते हैं। पहले एक डिव क्लास, यहाँ पर row M T four M B four, ये क्या क्या लिख रहा हूँ आप लोगों को, कुछ लोगों को दिमाग में आ ही नहीं रहा होगा, तो भाई आपने मिस किया हुआ है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि प्रोजेक्ट बेस्ड वीडियो देखने से पहले आपका बेसिक कंसेप्ट बहुत क्लियर होना चाहिए। डिव रॉ बना लिया, अब इसके अंदर हमें कॉलम बनाने का सकता है, तो कॉलम का क्लास लिखते हैं कॉल कॉल एम डी, यानी कि मीडियम में सिक्स कॉलम, और बाकी को हम लोग ऑफसेट कर देंगे। ऑफसेट ऑफसेट कितना, offset three, offset M D three. Then इसके अंदर हम लोग फॉर्म बनाएंगे, तो फॉर्म लिखा है, एक्शन में कुछ भी नहीं लिखना है, और इसमें सिर्फ मेथड लिख देता हूँ मैं। मेथड मैंने पोस्ट लिख दिया, आप गेट भी लिख सकते थे, लेकिन हमें फॉर्म हमेशा पोस्ट में पास करना चाहिए, फॉर्म का डेटा। Then इसके अंदर डिव लिखना है, डिव में ये पूरा क्लासेस जो है Bootstrap के हैं, फॉर्म ग्रुप लिखना है। फॉर्म ग्रुप लिखने के बाद हम लोग एक आइकन लिखेंगे फॉन्ट ऑसम से, जिसमें क्लास इक्वल हमें लिखना है एफ एस और एफ ए यूज़र। Then इसका लेबल दे देते हैं, लेबल लेबल दे देंगे इसका नेम। इतना पहले दिखा देता हूँ मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद इसको हम लोग रिफ्रेश करके देखते हैं।
देखिए आपको दिखाई देगा नेम यहाँ पर। ऐसे कुछ चीज़ें चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी, because अगर हम अगर हम लोग अपना देखें तो देखिए ऐसा आपको दिखाई दे रहा है, तो हमें कुछ चीज़ें चेंज करने की इसमें आवश्यकता पड़ेगी अभी भी। तो धीरे धीरे करके हमारा अपने शेप में चला आएगा। इसको हम लोग बोल्ड कर देते हैं। नेम जो लिखा हुआ है इसके हम लोग क्लास हमें यूज़ करना पड़ेगा, तो क्लास हम लोग यूज़ करेंगे बोल्ड, और इसमें हम लोग पैडिंग देते हैं लेफ्ट से टू। सेव कीजिए और यहाँ नेम लिख देते हैं, because ये हमें आगे लिखना है, आगे ज़रूरत पड़ेगी। सेव किया, सेव करने के बाद इसको मैं रिफ्रेश किया तो ये हमें थोड़ा सा बोल्ड होकर दिखाई दे रहा है, और यहाँ इन दोनों के बीच हमारा पैडिंग भी सेट हो गया टू का। तो कुछ बढ़िया सा लग रहा है। अभी हमें इसमें इनपुट लगाना है, इनपुट टैग। इनपुट टाइप हमारा क्या है, ये हमारा इनपुट टाइप है टेक्स्ट, तो मैंने टेक्स्ट लिख दिया। उसके बाद इसमें हमारा एक क्लास होगा, ये Bootstrap का क्लास है फॉर्म कंट्रोल, और इसका प्लेस होल्डर हम लोग लिखेंगे इक्वल नेम, और इसका नेम लिखेंगे हम लोग आर नेम. सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको आप देखिए रिफ्रेश करके तो यहाँ आपको एक इनपुट फील्ड मिलेगा ये वाला, और इसका प्लेस होल्डर जो आपने लिखा था नेम वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं इस तरीके से। अब यही हमें देखिए एक ईमेल के लिए भी चाहिए, एक पासवर्ड के लिए भी चाहिए, खाली कुछ चीज़ हमें चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसको हम लोग कॉपी पेस्ट कर लेते हैं यहाँ से ये वाला, ये यहाँ से यहाँ तक का हमारा कॉपी पेस्ट होना है। तो एक बार कॉपी किया, नेम के लिए हमारा बन गया, ये हमारा हो जाएगा ईमेल के लिए, और हमें एक और चाहिए पासवर्ड के लिए। बस मैं कुछ चीज़ चेंज करने के लायक हमें यहाँ पर नेम की जगह यहाँ कर देना है ईमेल, बाकी सब कुछ ठीक रहेगा। यहाँ पर नेम की जगह कर देना है ईमेल, ये सब कुछ ठीक है। आप टाइप यहाँ चेंज करके ईमेल कर देंगे ताकि हमारा वैलिडेशन हो डिफ़ॉल्ट, और प्लेस होल्डर में यहाँ पर हमें नेम की जगह कर देना है ईमेल, और यहाँ आर नेम की जगह कर देना आर ईमेल. ईमेल का काम ख़त्म। अभी हमें यहाँ पर पासवर्ड का कर देना है। पासवर्ड के लिए एफ ए की हमें यहाँ पर यूज़ करना है, आइकन चेंज करना है फॉन्ट ऑसम वाला। फिर फोर में पास लिख दीजिए, नेम की जगह न्यू पासवर्ड, और इनपुट में टाइप की जगह टाइप टेक्स्ट की जगह आप टाइप पासवर्ड लिखिए, और प्लेस होल्डर में यहाँ पर पासवर्ड और आर नेम की जगह आर पासवर्ड. बस सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करके देखिए एक बार, देखिए वेरीफाई करके कि सब कुछ ठीक हुआ या नहीं, कि नेम का टेक्स्ट फील्ड आ गया, ईमेल का ईमेल फील्ड और न्यू पासवर्ड का न्यू पासवर्ड फील्ड आ गया। हम लोगों ने जो बनाया उसको देखें तो हमारा बिल्कुल वैसे ही, बस यहाँ पर हमने ये नहीं बनाया, तो ये हमें बनाने की आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए बनाते हैं ईमेल के इनपुट फील्ड के नीचे, यानी कि यहाँ पर स्मॉल टैग बनाइए एक और इसमें लिखिए आप कि we will never share your email with anyone else. बस ये हमें लिखना था, ये लिख दिया। हमें यहाँ पर कुछ क्लासेस ऐड करनी पड़ेंगी Bootstrap की, तो फॉर्म टेक्स्ट है ये हमारा, फॉर्म टेक्स्ट लिख दिया। बस सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करके देखिए, देखिए आ गया। और इसको देखिए, देखिए इसमें इसमें शेडो लगा हुआ है फॉर्म में, ये हमारे वाले में नीला, हमारे वाला चिपका हुआ लग रहा है, इसमें शेडो हम लोग लगा देते हैं। पूरे फॉर्म में लगाना है तो हमें ऊपर आना पड़ेगा फॉर्म टैग में, यानी कि यहाँ पर हमें एक क्लास लिखना पड़ेगा, class equal shadow, large shadow लगाते हैं इसलिए शेडो एल जी, और हम लोग पैडिंग देते हैं चारों तरफ से P four P dash four. Save किया। सेव करने सेव करने के बाद इसको करते हैं, ये तो हमारा पुराना ये नया, रिफ्रेश किया तो हमें ये मिल रहा है। ओके, अभी हमें क्या ज़रूरत है, अभी हमें ज़रूरत है ये वाला साइन अप बटन बनाने की और ये वाला नीचे लिखना पड़ेगा। तो ये कुछ चीज़ें अभी भी बाकी हैं, बटन बनाना है और ये वाला लिखना है। तो चलिए इसको करते हैं। फॉर्म टैग के अंदर ही रहना है और यहाँ पर लिखना है button tag, button tag open, button tag close, और यहाँ पर बटन टैग में हमें लिखना है क्या, साइन अप लिख दिया। कुछ मैं यहाँ पर टाइप चेंज लिखना पड़ेगा, टाइप हमारा ये हो जाएगा सबमिट टाइप का बटन है। और यहाँ क्लासेस कुछ लिखनी इसको बटन को डिज़ाइन करने के लिए, तो button B T N danger, colour इसका रेड करने के लिए एम टी देते हैं फाइव, और बी टी एन ये हमारा ब्लॉक, जिससे कि पूरे में हमारा ये दिखिए। ये बटन में हम लोग शेडो लगाएंगे छोटा सा, तो S M shadow S M, और इसका जो फॉन्ट है साइन अप का उसको हम लोग चेंज कर देंगे, यानी कि फॉन्ट इसको बोल्ड कर देंगे, फॉन्ट वेट बोल्ड। उसके बाद इसमें भी नेम हमें देना है, लेकिन नेम इसमें ज़रूरी नहीं था मगर फिर भी दे देते हैं आर साइन अप.
बस इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद देखिए इसमें उसमें जो आपने B T N dash block लिखा है उससे ये पूरे में आ गया। अगर ब्लॉक नहीं लिखते हुआ क्लास में लोग यूज़ नहीं करते तो ये छोटा सा बटन हमें दिखाई देता, लेकिन हमें पूरे में चाहिए था इसलिए पूरे में आया। और हमें ये शेडो भी दिखाई दे रहा है छोटा सा, मतलब स्मॉल शेडो इसमें लगा हुआ। और साइन अप का हमने बोल्ड किया हुआ फॉन्ट, then हमने मार्जिन टॉप यहाँ दिया हुआ है five. B T N danger से हमें ये रेड कलर में दिखाई दे रहा है। अभी हमें ज़रूरत है ये वाला लिखने की, तो ये वाला मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और इसका हम लोग बस यहाँ पर लिख देंगे। बटन टैग के बाहर आना है, ई एम टैग यूज़ करना है और यहाँ पर लिख दीजिए ये वाला पूरा का पूरा। एक क्लास यहाँ यूज़ करते हैं, क्लास नहीं एक्चुअली हमें यहाँ इनलाइन सी एस एस देने की आवश्यकता है। इसका फॉन्ट साइज हमें छोटा करना पड़ेगा, फॉन्ट साइज कर देना टेन पी एक्स, बस इतना ही करना है। सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको कीजिए आप रिफ्रेश। और ये तो हमारा पुराना, ये वाला नया। देखिए यहाँ पर हमें यहाँ दिखाई दे रहा है note by clicking this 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 term condition. तो ये हमारा फॉर्म बन गया, बिल्कुल जैसे ये है बिल्कुल वैसे ही ये वाला बना। अब कुछ चेंज करना चाहते हैं बड़ा छोटा तो आप यहाँ से चेंज करके इसको कर सकते हैं। तो ये हमारा फॉर्म रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पर ख़त्म होता है। तो इसको हम लोग कमेंट मेंटेन कर देते हैं। कॉपी किया मैंने इसको, कॉपी करने के बाद यहाँ पर end registration end registration form container में बना हुआ है, क्या कंटेनर में बना हुआ है, तो कंटेनर कंटेनर यहाँ तक का काम ख़त्म। अभी हमें आगे क्या करना है वो पुराना प्रोजेक्ट में देखता हूँ। ये हमारा बन गया रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब हमें हैप्पी कस्टमर ये वाला बनाना है सेक्शन, ये सेक्शन बनाना है, फिर हमें कॉन्टैक्ट अस का बनाना पड़ेगा, उसके बाद ये हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो ये दो चीज़ हमें बनानी है। पहले हैप्पी कस्टमर बनाते हैं, इसमें हमने जम्बोट्रॉन यूज़ किया। आप देख सकते हैं पीछे हमारा एक बैकग्राउंड सा दिखाई दे रहा है, उसका कलर हमने चेंज किया हुआ है डेंजर में, बीजी डेंजर करना पड़ेगा। तो चलिए जी बनाते हैं। कमेंट मेंटेन कर देता हूँ, स्टार्ट हैप्पी कस्टमर, और हम लोग लिखेंगे यहाँ पर डिव। डिव में हम लोग क्लास देंगे जम्बोट्रॉन, क्लास जम्बोट्रॉन। सिर्फ जम्बोट्रॉन लिखकर अगर मैं इसको सेव करके आपको दिखाऊं पुराना प्रोजेक्ट नया प्रोजेक्ट, तो एक नीचे यहाँ पर ऐसा आपको दिखाई दे रहा है कलर में, इसको इसका कलर हम लोगों ने चेंज किया यहाँ पर लाल कलर में किया हुआ है। इसके लिए हमें बस यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा बीजी डेंजर। सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको कीजिए रिफ्रेश, तो ये आपको लाल कलर में दिखने लगेगा। ओके, उसके बाद हमें इसके नीचे हमें इसके अंदर हमें बनाना है एक कंटेनर।
इसके अंदर हम बनाएंगे एक कंटेनर, कंटेनर के अंदर हमारा बनेगा एक रो और उस रो में बनेंगे तीन या चार कॉलम, जितने भी हमारे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। हैप्पी कस्टमर्स ये वाला, जैसे कि ये एक कॉलम में है, फिर ये दूसरे कॉलम में, फिर तीसरे में, ये फिर चौथे में, तो एक रो और इतने चार कॉलम्स में बनाने का सकता है। क्यों ऐसा बनाना पड़ा? ताकि ये मोबाइल में जाए तो ये ऑटो रिस्पॉन्सिव हो जाए, कुछ इस तरीके से। ओके, इसलिए हमें यूज़ करना पड़ता है कंटेनर, रो और ग्रिड सिस्टम Bootstrap का। तो हम लोग इसमें लिखेंगे क्या, इसमें हम लोग लिखेंगे डिव क्लास, इसका देंगे कंटेनर, और इस डिव के अंदर में बनाएंगे एक पहले तो हेडिंग, हेडिंग में लिखेंगे हैप्पी कस्टमर्स, और इसको हमें सेंटर में करना है तो इसमें एक क्लास लिखेंगे टेक्स्ट सेंटर, टेक्स्ट सेंटर, और इसका टेक्स्ट हमारा वाइट कलर में होना चाहिए, तो मैंने टेक्स्ट वाइट लिख दिया। सेव कीजिए। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करके देखते हैं एक बार। ये हैप्पी कस्टमर और ये वाइट कलर में हमने टेक्स्ट वाइट लिख कर कर दिया। इसको नीचे करते हैं। अभी हमें यहाँ पर बनाना है एक रॉ, तो डिव क्लास रॉ सेव किया। सेव करने के बाद रॉ बन गया। अभी हमें कॉलम बनाना है। कितने कॉलम बनाने हैं? चार बनाने हैं। एक रॉ है और चार कॉलम है, याद होगा आपको। तो क्लास कॉलम बनाते हैं लार्ज में C O L col L G और थ्री। ये ग्रिड सिस्टम मैंने बहुत ही डिटेल में पढ़ाया है Bootstrap वाले प्लेलिस्ट में, तो आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कॉल एस एम मतलब क्या, कॉल एल जी मतलब क्या, तब वहाँ से जाकर देख सकते हैं। सिक्स पहला कॉलम बनाते हैं, फिर कॉपी पेस्ट कर लेंगे तो हमारा बाकी का बन जाएगा। तो कार्ड हमें बनाना है कॉलम के साथ ही, यहाँ पर कार्ड में बनाना पड़ेगा। कार्ड के अंदर हम लोगों ने इमेजेस रखेंगे, तो यहाँ पर हम लोगों ने ये लिखा, यहाँ पर एक और डिव, इस डिव का क्लास देंगे हम लोग कार्ड, कार्ड में देते हैं shadow, shadow L G large और मार्जिन बॉटम देंगे टू। ये सारी चीज़ें जो है आप एक एक करके देखते हैं, ऐसा नहीं कि आपने सब कुछ लिख लिया फिर आपने सेव किया, नहीं, ऐसे लॉजिक नहीं लगता है। कार्ड बनाया, कार्ड के साथ मुझे शेडो चाहिए तो मैंने ये लिख दिया। अभी हमें M B margin bottom two चाहिए, थ्री चाहिए, फोर चाहिए, हमें देखना पड़ता है। जैसे कि मैंने इसको सेव किया, सेव करने के अगर मैं इस बाद में अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो मुझे यहाँ पर पता नहीं चलेगा कि मुझे मार्जिन कितने का चाहिए, तो मुझे कभी टू करके देखना पड़ता है, कभी थ्री करके देखना पड़ता है, चेंज कर करके आपको देखना पड़ेगा। तो हमने कार्ड बनाया, अभी कार्ड का बॉडी भी लिखेंगे, तो div class equal card body, और बॉडी के अंदर हमें एक इमेज चाहिए, I M G tag. S R C में हम लोग इमेजेस फोल्डर में जो हमारा अवतार वन है उसको दे देते हैं। ए एल टी में आप लिख सकते हैं ए बी, अगर इमेज नहीं होगा तो ये आपको दिखाई देगा। किसी वजह से अगर इमेज नहीं होता है अपलोड डाउनलोड Server से तो ये आपको दिखाई देगा। इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं इमेज हमारा आ रहा है या नहीं। देखिए इमेज हमारा आ गया यहाँ पर, बट इसमें हमारा पुराना प्रोजेक्ट देखें आप तो हमें ये जो है इसी तरीके से गोल चाहिए, इस तरीके से नहीं चाहिए, तो हमें रेडियस देना पड़ेगा इसमें, बॉर्डर रेडियस। तो यहीं पर लिख देता हूँ मैं, हम लोग एक्सटर्नल से लिख सकते हैं बट इंटरनल लिख देते हैं यहाँ पर, स्टाइल बॉर्डर रेडियस कितना, हंड्रेड हंड्रेड पी एक्स, और इसको कर दीजिए जी सेव, और इसको करते हैं रिफ्रेश। तो ये गोल हो गया, बट ये साइड में आ रहा है, बीच में आना चाहिए। तो बीच में आने के लिए हमें टेक्स्ट सेंटर करना पड़ेगा। टेक्स्ट सेंटर किसको करेंगे, कार्ड बॉडी को, यानी कि यहाँ पर टेक्स्ट सेंटर। सेव किया। सेव करने के बाद एक इसी तरीके से बनाना पड़ता है कि चीज़ करो और देखो रिफ्रेश करके, तो अभी सेंटर में आ गया। अभी हमें इसका नाम लिखना है, इसका क्या नाम है, तो नाम लिखने के लिए हम लोग एच फोर हेडिंग का यूज़ करते हैं और यहाँ पर लिख देंगे राहुल कुमार। ये इसमें एक क्लास यूज़ करते हैं हम लोग, क्लास इक्वल कार्ड का टाइटल है, ये ये Bootstrap का क्लास है, ये आपको एक अलग इफेक्ट देगा। Then हम लोग पैरा लिखेंगे, इसमें पैरा में कार्ड टेक्स्ट क्लास आपको लिखना है, कार्ड टेक्स्ट, और यहाँ पर जो टेक्स्ट लिखेंगे वो पहले से लिख के रखा हुआ है, मैंने कॉपी किया, मैंने कॉपी करके मैंने पेस्ट कर दिया। इसको मैं सेटअप करने का आवश्यकता पड़ेगी, तो कुछ इस तरीके से सेव कीजिए। इसको सेव करने के बाद इसको देखते हैं कि हमारा एक ये हमारा इस तरीके से ठीक तरीके से दिखाई दे रहा है। जैसे हमारा पुराना था बिल्कुल वैसे ही हमें दिखाई दे रहा है। हमें बस अभी इसी को डुप्लीकेट कर लेना है चार। पहले पता लगा लेते हैं कि कहाँ से हमारा कहाँ तक का क्या क्या है। कंटेनर है ये, ये हमारा कंटेनर है, हमें हमें ये वाला चाहिए, एक दो तीन, यानी कि एक दो एक दो तीन डिब हमें नीचे से भी पकड़ना पड़ेगा। तो ये एक दो तीन, ये हमारा फर्स्ट कॉलम है। यहाँ पर आप चाहें तो लिख दीजिए अगर आपको कंफ्यूजन होगा तो। ये हमारा एंड फर्स्ट कॉलम, ये फर्स्ट कॉलम हमारा एंड हो रहा है और यहाँ पर लिख दीजिए कि ये वाला हमारा फर्स्ट कॉलम यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट फर्स्ट कॉलम। ओके, तो डिव का आपका गड़बड़ नहीं हुआ, एक तो तीन डिव आपने ऊपर से पकड़ा तो तीन डिव आपने नीचे से पकड़ा यहाँ से यहाँ तक। फिर ये वाला जो डिव है हमारा रॉ का है, ये वाला डिव हमारा कंटेनर का है और ये वाला डिव हमारा जंबोट्रॉन का है। ठीक, तो यहाँ पर भी आप लिख दीजिए इंड हैप्पी कस्टमर। सो हमें ये वाला जो कॉलम है इसको बस तीन चार बार कॉपी करने का सकता है, तीन बार, एक बार तो बना हुआ है, तीन बार और कॉपी करना। सो पेस्ट किया, एक बार हो गया, दो बार, तीन बार, बस। अभी हम लोग देखते हैं ऊपर से हमारा फर्स्ट कॉलम यहाँ से स्टार्ट था, यहाँ एंड हो गया। दूसरा कॉलम है ये, यहाँ पर हम लोग स्टार्ट सेकंड कॉलम लिख देते हैं, सेकंड कॉलम स्टार्ट यहाँ से और सेकंड कॉलम एंड यहाँ पर। Then ये हमारा थर्ड कॉलम स्टार्ट और यहाँ पर थर्ड कॉलम हमारा एंड। Then ये हमारा फोर्थ कॉलम यहाँ से स्टार्ट और फोर्थ कॉलम यहाँ पर एंड। ओके, हिसाब सब सही बैठ रहा है हमारा गणित। तो फर्स्ट तो हमारा क्लियर था, अभी हमें सेकंड में काम करना है। सेकंड में हम लोग सेकंड अवतार देंगे, तो मैंने यहाँ अवतार टू बस इसको चेंज कर दिया और एल टी चेंज कर देते हैं। बाकी रेडियस वगैरह ठीक रहेगा। नाम चेंज कर देना, नाम आप कुछ भी लिख दीजिए। नाम मैं कर देता हूँ सोनम, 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 सोनम गुप्ता नहीं, सोनम शर्मा करेंगे हम लोग, सोनम शर्मा। बाकी जो पैरा का टेक्स्ट है इसको एज it is जैसे था वैसे ही रहने देते हैं, आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया सेकंड कॉलम का। अभी थर्ड कॉलम का हमें थर्ड इमेज यानी कि अवतार थ्री, यहाँ से मैं देख कर ये कर रहा हूँ, इमेज का जो नाम है वह चेंज कर रहा हूँ, यानी कि ये चेंज कर देते हैं, इसका नाम चेंज कर देते हैं, राहुल की जगह कर देते हैं सुमित व्यास। सुमित व्यास बहुत ही बढ़िया एक्टर है ये, टीवी सीरियल में और मूवी में आप इसको देखते होंगे। Then हमारा फोर्थ कॉलम, फोर्थ कॉलम के लिए फोर्थ अवतार का इमेज और इसका नाम हम लोग चेंज करके कर देंगे ज्योति सिन्हा। हो गया, चारों कॉलम हम चारों कॉलम्स हमारे बन गए। सेव करना है, सेव करके रिफ्रेश करके देखिए, देखिए सब हमारा बढ़िया सारा ये चिपक रहा है हमारा। थोड़ा सा देखिए ये हमारा जो पुराना प्रोजेक्ट है कंप्लीट पहले से बना हुआ, उसमें देखिए इसमें मार्जिन है, पैडिंग है और इसमें हमारा ये पूरा चिपक के आ रहा था, हमें ये वाला ठीक करना पड़ेगा। तो ये ठीक करने के लिए हम लोग जाएंगे रॉ में। तो चलिए चलते हैं रॉ में, ऊपर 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 रॉ में। यहाँ रॉ में हमें लगाना पड़ेगा क्या, M T five, M T five raw में अगर हम लोग मार्जिन लगाते हैं, मार्जिन टॉप देखते हैं करके हमारे ये हैप्पी कस्टमर से टॉप, मार्जिन टॉप, हाँ काम हो जाना चाहिए।
तो ये हमारा नीचे आ गया, मतलब इसमें से हमारा मार्जिन यहाँ सेट हो गया फाइव का, तो ये हमारा सही है। अभी अभी जैसा हमारा ये वाला था बिल्कुल वैसा ही हमारा ये वाला है। ओके, थोड़ा बहुत चेंज तो आएगा ही, आपको पुराना जैसा मिलेगा नहीं। तो इतना काम हमारा हो गया, यानी कि हैप्पी कस्टमर का सेक्शन हमारा तैयार हो गया। अभी हमें बनाना क्या, अभी हमें बनाना है कॉन्टैक्ट वाला फॉर्म। देख रहे हैं कितना काम करना पड़ता है। अभी हमें कॉन्टैक्ट अस का ये वाला सेक्शन बनाना है। इसमें दो कॉलम्स हमें बनानी पड़ेंगी। एक कॉलम में हमारा ये फॉर्म रहेगा और एक कॉलम में हमारा ये वाला जो डेटा है ये रहेगा। उसके बाद हमें बनाना पड़ेगा हमारा ये फुटर सेक्शन, ये वाला पूरा। तो ये तो इजी है, हमें बस कॉन्टैक्ट अस फॉर्म बनाना पड़ेगा। इसमें थोड़ा सा हमें फॉर्म का काम करना है। तो चलिए कोड में चलते हैं और कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म बनाते हैं, क्योंकि बैठे रहने से तो फ़ायदा है नहीं। तो नीचे आते हैं यहाँ पर और यहाँ पर हम लोग अपना बनाएंगे फॉर्म। तो यहाँ से हमारा स्टार्ट हो रहा है contact us, start contact us. एक हमें डिव बनाना है, इस डिव को हम लोग बनाएंगे कंटेनर, क्लास इक्वल कंटेनर लिखना है। Then सबसे पहले हेडिंग, तो हेडिंग में हम लोग देंगे क्या, कॉन्टैक्ट अस। अभी ये हमें सेंटर में चाहिए होगा, जाहिर सी बात है, तो क्लास हम लोग लिखेंगे इसका टेक्स्ट सेंटर और बॉटम से मार्जिन दे देते हैं हम लोग चार का। सेव करके एक बार देख लेते हैं कि कहाँ हमारा सही बैठ रहा है या नहीं। ऐसा तुक्का लगा दिया। नीचे करेंगे, देखिए कॉन्टैक्ट अस हमारे यहाँ सी कैपिटल में लिख दिया, इसको छोटा कर देता हूँ। यहाँ पर टेक्स्ट गड़बड़ ये हो गया। अभी हमें इसमें रॉ बनाना है एक, ये हमारा बन गया जी क्लास इक्वल रॉ रॉ। यहाँ पर मैं कमेंट लिखता चलता हूँ because बाद में लिखने में और समस्या आने लगती है। तो ये हमारा है इंड कॉन्टैक्ट अस। इस रॉ के अंदर पहला कॉलम हम लोग बनाएंगे और पहला कॉलम हम लोग डिव एम डी आठ का रखेंगे इसमें। तो ये हमारा पहला कॉलम है इस रॉ के अंदर, जो कि है कॉल एम डी यानी कि मीडियम में एट। इसमें हम लोग कमेंट लिख देते हैं, ये स्टार्ट है हमारा फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट कॉलम। और सिमिलरली यहाँ पर लिख देते हैं कि ये हमारा एंड है फर्स्ट कॉलम का। तो बाद में हमें डिव ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं होगी कि किस ओपनिंग का किस क्या क्लोजिंग डिव है। ओके, उसके बाद हमें यहाँ पर एक फॉर्म बनाना है। फॉर्म बनाने के लिए हमें फॉर्म टैग लिखना है। फॉर्म टैग हमारा एक्शन खाली रहेगा, मेथड हमें कर देना है पोस्ट, और फॉर्म टैग के अंदर जो हम लोग Bootstrap का कोड लिख कर बनाते हैं वैसे आपको बनाते जाना है, सिंपल सा। जैसे कि इनपुट टेक्स्ट और इसका क्लास हम लोग लिख देंगे, क्लास इक्वल, ये कॉन्टेक्ट इसका फॉर्म है, फॉर्म कंट्रोल, इसका नेम इक्वल हो जाएगा नेम, उसमें प्लेस होल्डर हम लोग दे देंगे नेम, एक न्यू लाइन देते हैं, बी आर बनाते हैं, लाइन ब्रेक करते हैं। उसके बाद एक और इनपुट, और इसमें हम लोग टेक्स्ट ये भी रहेगा, कॉपी कर लेते हैं यार इसको, इसको कॉपी किया, कॉपी करके हम लोग इसको पेस्ट कर देते हैं। टेक्स्ट होगा ये, इसका नेम हमें चेंज कर देना है, नेम करके इसे हमें सब्जेक्ट सब्जेक्ट कर देना है, और इसका प्लेस होल्डर भी हमें सब्जेक्ट कर देना है। Then एक और पेस्ट, ये हमारा ईमेल बनेगा, तो यहाँ पर हमें बस लिख देना है ईमेल, और ये भी हमारा हो जाएगा ईमेल, और प्लेस होल्डर इसका हम लोग कर देंगे क्या, ईमेल। इतना करके देखते हैं, सेव किया मैंने। सेव करने के बाद इसको करते हैं रिफ्रेश, और नीचे देखिए हमारा नेम, सब्जेक्ट, ईमेल, और हमें क्या चाहिए, एक हमें टेक्स्ट एरिया चाहिए, then हमें एक बटन चाहिए सेंड का, तो एक टेक्स्ट एरिया बनाते हैं इसके नीचे, text area opening, text area, text area closing, text area, spelling सही है ना, सही है। उसके बाद इसमें हम लोगों को कुछ क्लासेस लिखनी पड़ेंगी। Class equal form control control, इसका नेम हम लोग देते हैं मैसेज, और इसका प्लेस होल्डर लिखेंगे, place holder how can we help you यह लिखेंगे। Then हम लोग इसमें सेव करते हैं इसको। सेव करने के बाद देख दिखा देखते हैं हम लोग, यहाँ एक लाइन ब्रेक दे देता हूँ। सेव करने के बाद एक बार देख लेते हैं कि क्या मैं इसमें कितने में क्या दिखाई देता है। रिफ्रेश किया, ये मैं छोटा दिखाई दे रहा है, ये मैं बड़ा करने कर सकता है, ये वाला हम इसका इसका हमें हाइट बड़ा करना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं सी एस एस का।
इनलाइन सी एस एस का, और यहाँ पर लिख देते हैं height, G I G H T height, कितना हाइट हम लोग कर देते हैं वन फिफ्टी पी एक्स। और इसको कर दिया सेव। सेव करने के बाद इसको करते हैं रिफ्रेश, तो देखिए हमें इतना बड़ा दिखाई दे रहा है। अभी हमें इसमें एक बटन बनाने का सकता है। सो इनपुट टैग टाइप इसमें हम लोग दे देंगे सबमिट, और इसका क्लास हम लोग लिखेंगे क्या जी, बटन, बटन ब्लू कलर में चाहिए तो प्राइमरी टाइप सबमिट दे दिया है। वैल्यू इसका हम लोग देंगे क्या सेंड, और इसका नाम रख देंगे हम लोग सबमिट, और इसमें लाइन ब्रेक एक बार, लाइन ब्रेक दो बार। Then save कीजिए। सेव करने के बाद इसको कीजिए रिफ्रेश, और आपको ये मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। तो name, subject, email, text area, text area और बटन, सब कुछ क्लियर है। बस इतना ही करना है। ये हमारा फॉर्म बंद, यहाँ यहाँ से हमारा फर्स्ट कॉलम एंड, अभी दूसरा कॉलम हमें यहाँ बनाना है। ये हमारा रॉ है, रॉ का डिव है। कुल मिलाकर बारह कॉलम होते हैं हम लोग जानते हैं, तो आठ हमने यूज़ कर लिया है। यहाँ पर देखिए अभी हमें यूज़ करना है चार, जो बाकी बचे हैं चार उसको। तो यहाँ पर हम लोग एक डिव बनाएंगे और यहाँ क्लास देंगे, यहाँ हम लोग यूज़ करेंगे कॉल एम डी फोर, और जो कुछ भी होगा टेक्स्ट सब कुछ सेंटर में होना चाहिए, तो टेक्स्ट सेंटर। और बेहद ज़रूरी है कि हम लोग यहाँ पर कमेंट लिख दें ताकि हम लोग बाद में गड़बड़ ना हो जाए। स्टार्ट सेकंड कॉलम, और यहाँ पर भी कमेंट लिखना बेहद ज़रूरी, एंड सेकंड कॉलम, वरना हम लोग नीचे वाला लेंगे जो कि रो का डिव है। सो कमेंट मेंटेन करना भी बेहद ही ज़रूरी है। स्ट्रॉन्ग टैग यूज़ करेंगे और यहाँ लिखेंगे हेड क्वार्टर, क्वार्टर हेड क्वार्टर क्या, हेड क्वार्टर के बाद एक लाइन ब्रेक देना है और यहाँ पर लिखना है आपको O S M S private limited comma B R. जैसे आप लिखना चाहते हैं वैसे आप लिख सकते हैं। Then आपका जो भी है, मान लीजिए कि आपका है अशोक नगर, अशोक नगर रांची, then Bihar लिखिए, then Jharkhand, Jharkhand और जो भी पिन कोड हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं। Then एक और बिहार, जैसे टेक्स्ट लिखते हैं वैसे ही लिख रहा हूँ यहाँ पर, कुछ भी लॉजिकल नहीं हो रहा। फ़ोन नंबर लिखना है ऑफिस का, फ़ोन नंबर लिख दीजिए plus zero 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 Then B R बंद। अगर वेबसाइट का लिंक देना है तो दे सकते हैं, उसके लिए आपको ए टैग यूज़ करना पड़ेगा। हमारे पास कोई वेबसाइट है नहीं तो हम लोग यहाँ फिलहाल ऐसे लिख देते हैं इसको W W W dot O S M S dot com, और यहाँ पर हम लोग इसको कर देंगे, कोई क्लिक करे तो क्या हो, टारगेट इसका दे देंगे क्या कि न्यू पेज में ओपन होना चाहिए, तो ब्लैंक, और यह हमारा लाइन ब्रेक एक और यहाँ पर इतना देखते हैं क्या हुआ। सेव किया, सेव करने के बाद इसको करेंगे रिफ्रेश, तो हमारा ये यहाँ पर आ रहा है। हमें यहाँ नीचे ब्रांचेस भी लिखने हैं। मान लीजिए कि मेरा एक और ब्रांच है, तो पहले दो लाइन ब्रेक, एक लाइन ब्रेक, दो लाइन ब्रेक, और यहाँ पर एक बार इसको कॉपी कर लेते हैं भाई, ये यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लिया मैंने, और यहाँ पर कर दिया मैंने इसको पेस्ट। स्ट्रॉन्ग हेडक्वार्टर की जगह लिख देंगे ब्रांच, और अशोकनगर दिल्ली में भी है तो दिल्ली लिख देते हैं, न्यू दिल्ली में अशोकनगर, न्यू अशोकनगर है वहाँ पर, न्यू अशोकनगर कर देते हैं दिल्ली, और इसका जो भी अपना पिन कोड होगा वह, फ़ोन नंबर जो होगा वह, और वेबसाइट एक ही होगा। तो इसको हमने कर दिया सेव। सेव करने के बाद दिखाता हूँ तो देखिए ये हमारा ब्रांच वाला भी एड्रेस आ गया। तो ये पहले वाले की मतलब जो पुराना वाला हमारा प्रोजेक्ट है उसके अकॉर्डिंग दिख रहा है। बढ़िया। अभी हमें सिर्फ फुटर का काम करना है और मैं थक गया हूँ सच में अभी तक बोलते बोलते, दो तीन घंटे का तो ये वीडियो पक्का बनेगा। अच्छा, फुटर सिर्फ बाकी रह गया, फुटर को बनाते हैं। यहाँ से हमारा फुटर फुटर पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक होना चाहिए, यानी कि ये कंटेनर में नहीं बनेगा हमें। ओके, हमने कुछ चीज़ें मिस की क्या? कुछ नहीं मिस किया, सब कुछ ठीक है। ये ब्लैक कलर में हमें बनाना है फुटर, ये हमारा नया प्रोजेक्ट। तो फुटर में आते हैं, कमेंट लिख देता हूँ स्टार्ट फुटर, और फुटर टैग यूज़ करेंगे। यहाँ हम लोग अगर क्लास कंटेनर लिखेंगे तो कंटेनर लिखने से हमारा काम नहीं होगा। मैं आपको दिखाता हूँ, कंटेनर कंटेनर कंटेनर, और हमें कलर देना है क्या, बैकग्राउंड कलर हमारा क्या होना चाहिए, ब्लैक होना चाहिए, बीजी डार्क, और M T margin top five, ठीक है। हाइट वगैरह सेव करेंगे तो उसके उसके बाद देखिएगा। सो इतना किया। अभी हमें इसके अंदर बनाना है कंटेनर, एक कंटेनर के अंदर एक और कंटेनर यहाँ बना रहे हैं हम लोग, तो डिव क्लास इक्वल कंटेनर, और इस कंटेनर के अंदर में हम लोग बनाएंगे रॉ बनाएंगे और पी वाई थ्री देंगे। इस रॉ के अंदर हम लोग कॉलम बनाएंगे। देख एक बार पुराना प्रोजेक्ट देखते हैं, दिमाग काम करेगा तब। पुराना प्रोजेक्ट देखिए, यहाँ पर हमें ये एक कॉलम में बनाना है, यहाँ पर एक कॉलम बनाना, बीच में हमें खाली रखना है। सो यहाँ डिव लिखते हैं, कॉलम बनाते हैं। ये हमारा फर्स्ट कॉलम है, इसमें क्लास हम लोग देंगे क्या, कॉल एम डी सिक्स, और यहाँ पर हम लोग स्पैन, यहाँ मैं कमेंट लिख देता हूँ वरना मैं गड़बड़ हो जाएगा, भूल जाऊँगा। तो ये स्टार्ट फर्स्ट कॉलम है और इसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद यहाँ पेस्ट करके लिख देते हैं end first column. Okay, span के अंदर हमें लिखना है फॉलो अस, फॉलो अस और class equal P R dash two. Save किया। सेव करने के बाद एक बार देख लेते हैं नया प्रोजेक्ट यहाँ हमें यहाँ पर देखने को मिला, बट ये कलर इसका चेंज करना पड़ेगा, ब्लैक में है दोनों। और ये देखिए ये अभी क्या है, ये यहाँ से आ रहा है, ये हमारा गड़बड़ है, ये ठीक करना पड़ेगा हमें, यहाँ से नहीं आना चाहिए। देखिए हम लोग अपना कंप्लीट प्रोजेक्ट देखें तो ये यहाँ से पूरा एकदम विड्थ पूरा एकदम स्क्रीन में है, बट इस बट इसका हमें यहाँ हाफ से दिखाई दे रहा है, इधर वाइट है इधर वाइट है, पूरे में नहीं आ रहा। तो इसके लिए हमें चेंज करना पड़ेगा, ये वाला कंटेनर फ्लूइड करना पड़ेगा। सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसको करते हैं रिफ्रेश। अभी हमारा ये ठीक हो गया। और हमारा टेक्स्ट कलर हमें चेंज करना है ये वाला, तो इसको यहीं पर कर देते हैं। जो भी टेक्स्ट होगा सब क्या होना चाहिए हमारे यहाँ, टेक्स्ट वाइट होना चाहिए, तो टेक्स्ट वाइट कर दिया। सेव करते हैं। सेव करने के बाद इसको कहते हैं रिफ्रेश। अभी हमें ये वाइट में दिखाई दे रहा है, ठीक है। पुराना प्रोजेक्ट ये वाला, हमें ये आइकन्स चाहिए फॉन्ट ऑसम से, तो ये आइकन्स मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ पुराने कोड से। ओके, सो हमने कॉपी पेस्ट कर लिया ये वाला फेसबुक का आइकन, ट्विटर का, यूट्यूब का, गूगल प्लस का। गूगल प्लस अब नहीं है, गूगल प्लस बंद हो गया। उसके बाद आर एस एस का बट रहने देते हैं। सेव किया मैंने। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं तो हमें यहाँ पर आइकन्स दिखाई देगा, बट ये ब्लू कलर में हमें इसका कलर चेंज करना पड़ेगा, ये हमें रेड कलर में चाहिए। अच्छा, उसको सी से लिखना पड़ेगा, कर लेंगे उसको बाद में, पहले इसका काम ख़त्म कर लेते हैं। तो ये तो हो गया हमारा, इसको अंदर में करना है, इसको पूरे को ज़रा सा टैब कर देते हैं। ओके, अभी ठीक क्लियर है, ये ख़त्म हो गया। हमें उसके बाद ये सेकंड कॉलम बनाना है। सेकंड कॉलम में क्या है, सेकंड कॉलम में ये वाला डिज़ाइंड बाय समवन, ये हमें लिखने का सकता है। सो एक और डिव, और यहाँ पर क्लास हमें लिखना है कॉल। हमने ऊपर में यूज़ किया था कितना column, six column M D में, तो यहाँ हमें बाकी बचा सिक्स, तो ये सिक्स यूज़ कर लेते हैं, M D col six six use कर लिया मैंने। उसके बाद यहाँ पर नीचे स्टार्ट सेकंड कॉलम, और ये हमारा है। यहाँ हमें लिखना है स्मॉल टैग, स्मॉल टैग के बाद डिज़ाइंड बाय समवन, या फिर आप अपना नाम लिख सकते हैं, लाइक मैंने दिया Geeky Shows. और कॉपी का सिंबल देना है तो उसके लिए हम लोगों के एम्परसेंड कॉपी और सेमीकोलन टू थाउजेंड नाइनटीन ये लिखा। स्मॉल टैग हमारा यहाँ ख़त्म। एक और स्मॉल टैग हम लोगों को आवश्यकता पड़ेगी, हमने एक और स्मॉल लिखा, इसमें हम लोग लिखेंगे एक ए टैग और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अभी कुछ नहीं, अभी इसको हैश दे देते हैं और इसमें लिख देते हैं सिर्फ क्या, एडमिन लॉगिन। हमने एडमिन लॉगिन का पेज बनाया नहीं है तो यहाँ लिखेंगे क्या, क्लास इक्वल मार्जिन लेफ्ट में कितना टू, और इसको कर दीजिए सेव। बस इतना ही करना है। सेव कर दिया। सेव करने के बाद इसको हम लोग करते हैं रिफ्रेश, तो हमें ये यहाँ दिख रहा है, बट ये राइट में होना चाहिए, तो हम लोगों को यहाँ पर लिखना पड़ेगा टेक्स्ट राइट। कहाँ गया जी, ये वाला टेक्स्ट राइट करना पड़ेगा, टेक्स्ट राइट। सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश कर दिया तो हमारा ये इधर आ गया। एक कुछ सी एस एस लिखना है हमें, इसको लाल कलर में कन्वर्ट करना है। ये ब्लू ब्लू दिख रहा है, आप ब्लू भी रखें कोई दिक्कत नहीं है, बट हमारा जो थीम है वह रेड में है तो हमें इसको रेड में बना देना चाहिए। तो चलिए सी एस एस लिखते हैं और इसको बनाते हैं। हमें चेंज करना है क्या, हमें चेंज करना है ये वाला ब्लू से रेड में, तो उसको पकड़ते हैं। उसको पकड़ने के लिए एफ आई कलर, एक हमें क्लास हमने यहाँ लिखा हुआ है एफ आई कलर का, देख सकते हैं आप। तो इस क्लास को हम लोग पकड़ेंगे, यहाँ से हमने इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पर करते हैं पेस्ट। यहाँ पर लिखता हूँ मैं, कहीं भी लिख सकते हैं, यहाँ लिख देते हैं क्लास एफ आई कलर। इसका कलर हम लोग कलर कोड इसका लिखेंगे, कलर प्रॉपर्टी का जो वैल्यू है वह डी। सेव कीजिए इसको। सेव करने के बाद इसका आप देखेंगे तो ये कलर इसका चेंज हो जाएगा। देखिए ये हो गया, बट इसका हॉवर इफेक्ट अभी भी ब्लू है, तो हॉवर कलर भी हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा। तो इसको कॉपी कीजिए, कॉपी करने के बाद पेस्ट, पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हॉवर, और ये हमें बस चेंज कर देना। यहाँ पर हम इसको चेंज कर देंगे ई, इसको कर दीजिए सेव। ये हमारा हो गया जी चेंज। इसको मैंने रिफ्रेश किया, हमारा ये अब ये ऐसे दिखने लगा। बाकी आप चाहें तो बाकी आप चाहें तो यहाँ ये ब्लू जो है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, इसका कलर ब्लैक कर दीजिए, then hover effect पे आप रेड लगा दीजिए तो अच्छा रहेगा मेरे ख्याल से। तो ये भी कर देते हैं। ए हमारा जितना भी ए बनेगा उसमें सब में कलर क्या कर दो, ब्लैक कर दो। ब्लैक करने के बाद इसमें जो एक्टिव होगा यहाँ पर क्या करना है, कलर वाइट कर दो और बैकग्राउंड कलर इसका कर दो क्या, as D C three five four five ये वाला कर दो। हॉवर इफेक्ट इसका लगा दो, ए का हॉवर इफेक्ट कलर क्या एफ टू सिक्स, ये हेक्सा वैल्यू है कलर का फाइव सेवन वन। सेव कर दिया, बस इतना सेव कर दिया। सेव करने के बाद इसको करेंगे हम रिफ्रेश, तो ये हमारा हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ब्लैक कलर में दिखेगा, जितना भी ए है सब ब्लैक कलर में, और हॉवर करने पर थोड़ा सा लाल कलर का इफेक्ट आता है। ओके, तो ये हमारा इस प्रोजेक्ट के हिसाब से दिखने लगा सब कुछ। और कुछ चीज़ें इधर उधर हुई होगी जहाँ तक मुझे लगता है कि पूरा प्रॉपर तो मैंने इसके जैसा नहीं कोड लिखा होगा। आप समझ सकते हैं कि हम लोग इंसान हैं तो कुछ तो इधर उधर ज़रूर हुआ होगा। तो आप चाहें, जैसे कि मैंने यहाँ हो सकता है कि मार्जिन कम दिया हो, पता नहीं, देखते हैं। नहीं ठीक है, मार्जिन और पैडिंग में कुछ इधर उधर ज़रूर हुआ होगा, तो आप चाहें तो उसको वेरीफाई कर लीजिएगा पुराने वाले प्रोजेक्ट कोड से अगर आप करना चाहते हैं तो। लेकिन इसी के साथ हमारा यहाँ तक का सफ़र ख़त्म हो जाता है। कुछ चीज़ें बाकी हैं मेरे ख्याल से जो मैंने अभी तक आपको दिखाया नहीं। ये जो हमारा पूरा साइट बना, अभी हम पुराना वाला प्रोजेक्ट अगर हम लोग देखें तो हम लोग अगर इसको सर्विस में क्लिक करेंगे तो सर्विस सेक्शन, कॉन्टैक्ट में क्लिक करेंगे तो कॉन्टैक्ट सेक्शन और रजिस्ट्रेशन तो रजिस्ट्रेशन सेक्शन। ये सेक्शन हम लोग कैसे करेंगे ये हमें देखने की ज़रूरत है। अभी हमारे वाले में ये काम नहीं करेगा, देखिए हमारे वाले में ये काम नहीं कर रहा, तो ये हमें करना है। इसके लिए हमें आईडी बनाना पड़ता है हर सेक्शन के लिए। तो मैं ऊपर चलाता हूँ, सर्विस से शुरू करते हैं, शुरू से शुरू करते हैं। हमारा स्टार्ट नेविगेशन है, ये हमारा ये हो गया हमारा इमेज वाला, यहाँ से इंट्रोडक्शन है और इसके नीचे हमारा सर्विस वाला सेक्शन है। तो आपको करना ये है कि आपको इस डिव में एक आईडी बनाना है, लिखना है सर्विसेज, और यही आईडी जो आप यहाँ पर लिखते हैं ये वाला, यही वाला आपको इस लिंक में यानी कि सर्विस वाले लिंक में यहाँ पर पर में देखिए हमारा सर्विस का लिंक है कौन सा, ये वाला। यहाँ पर आपको एच रेफ में हैश लगाकर ये लिखना पड़ता है जो हमने पहले इससे लिख के रखा हुआ है। अब ये हमारा काम करेगा। उसी तरीके से रजिस्ट्रेशन का करना पड़ेगा और उसी तरीके से कॉन्टैक्ट का हमें करना पड़ेगा। तो करते हैं, सर्विस का कर दिया, आईडी हमने बना दिया, हमने कुछ गड़बड़ किया है यहाँ पर, हमने इसको गड़बड़ किया, अभी ठीक है। आते हैं हम लोग रजिस्ट्रेशन वाले में। रजिस्ट्रेशन हमारे यहाँ है, तो यहाँ मैं एक आईडी लिखने कर सकता है, आईडी इक्वल रजिस्ट्रेशन, स्पेलिंग सही होना चाहिए वरना काम नहीं करेगा। जो स्पेलिंग आपने यहाँ लिखा हुआ है वही स्पेलिंग आपको यहाँ इसके लिंक में देने की ज़रूरत है। यहाँ रजिस्ट्रेशन में यहाँ पर ये वाला स्पेलिंग सही होना चाहिए, सेम वैसा ही डिट्टो। तो मैंने कॉपी करके पेस्ट कर दिया अपनी सेफ्टी के लिए। Then यहाँ कॉन्टैक्ट में हमें एक बनाने का सकता है, तो इसको मैंने कॉपी कर लिया और कॉन्टैक्ट वाले में चलते हैं। कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट यहाँ है आईडी इक्वल कॉन्टैक्ट, बस इतना ही आपको करना है। यही वाला हमें वहाँ ऊपर में हैश करके मेंशन करने की आवश्यकता पड़ती है इस तरीके से। अभी हम इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करेंगे तो अभी होम करेंगे तो होम में, और कॉन्टैक्ट में क्लिक करेंगे तो कॉन्टैक्ट में, रजिस्ट्रेशन में तो रजिस्ट्रेशन में, सर्विस में तो सर्विस में ये हमें स्विच कर देगा। ओके, तो ये काम तो हमारा हो गया जी। बाकी इसमें कुछ भी नहीं बचा हमारा पुराना वाला और ये वाला मेरे ख्याल से सब कुछ सेम है। पुराने वाले को कट कर देते हैं और नए वाले की बात करते हैं। अभी हमने लॉगिन का पेज नहीं बनाया है। लॉगिन का अगर आप देखेंगे लिंक यहाँ पर, तो लॉगिन में अभी भी हैज़ है। हमने एडमिन का पेज नहीं बनाया। यहाँ एडमिन वाले लिंक में यहाँ आप देखेंगे नीचे में, नीचे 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 यहाँ पर अभी भी हैज़ है। तो ये सब चीज़ हमें बनानी पड़ेंगी। पेजेस, दो पेजेस हमें बनानी पड़ेंगी, एक लॉगिन एडमिन के लिए, एक लॉगिन यूज़र के लिए। ये दो काम हमारा बाकी है अभी भी स्टैटिक में। धीरे धीरे देखेंगे, इतना फ़िलहाल हमने देखा और मुझे उम्मीद है कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आई होगी। अगर आपने मेरा पूरा कोर्स फॉलो किया होगा एच टी एम एल का, सी एस एस का, Bootstrap का, जावास्क्रिप्ट हमने अब तक यूज़ किया भी नहीं है, तो H T M L, C S S और Bootstrap, ये तीन चीज़ें अगर आपने मुझे मेरी फॉलो की हैं तो आपको ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। इसको कट करता हूँ मैं, कट नहीं करते एक्चुअली, इसको नीचे करते हैं और एक बार मैं ओवरव्यू आपको बता देता हूँ पूरे का, थोड़ा सा और पंद्रह मिनट लग जाएगा बट समझ में आ जाएगा। हमने opening H T M L लिखा, एच टी एम एल का बेसिक है, हमने Bootstrap को लिंक किया, फॉन्ट ऑसम को लिंक किया, गूगल फॉन्ट को लिंक किया, C S S custom C S S जो अपना सी एस एस हम लिखेंगे उसको हमने लिंक किया, हमने टाइटल चेंज कर दिया, ओ एस एम एस। यहाँ हमारा नेविगेशन का ये पूरा कोड हमारा यहाँ से यहाँ तक लिखा हुआ है। इसमें हमने टैब दिया हुआ है मेन्यू का, एक होम जिसमें क्लिक करने पर आपका index dot P H P ही ओपन होगा। सर्विसेज में क्लिक होने पर सर्विसेज सेक्शन में आपको लेकर जाएगा। रजिस्ट्रेशन में क्लिक करने पर रजिस्ट्रेशन सेक्शन में, लॉगिन में क्लिक करने पर अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं होगा because इसमें सिर्फ हैज़ लिखा हुआ है। कॉन्टैक्ट में क्लिक करने पर आप कॉन्टैक्ट वाले सेक्शन में चले जाएंगे।
Then हमने एक इमेज लगाया जंबोट्रॉन के साथ। यहाँ पर बैक इमेज हमारा क्लास है जिसमें हमने कुछ सी एस एस लिखा हुआ है यहाँ पर, उसको रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए हमारे इमेज को। Then इसके अंदर हमने कुछ हेडिंग वगैरह लिखा हुआ है। Then हमने अपना इंट्रोडक्शन लिखा। Then हमारे यहाँ पर है सर्विस का सेक्शन जिसमें हमने यूज़ किया है फॉन्ट ऑसम के आइकन्स का और अपने Bootstrap की क्लासेस का। Then हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाया। Then हमने हैप्पी कस्टमर के लिए बनाया कॉलम और रो, रो और कॉलम। Then हमने कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म बनाया और फिर हमने कॉन्टैक्ट अस के लिए एड्रेस लिखा। हमने अपना फुटर बनाया। ये सारी चीज़ हमने की। हमने इसको सेव किया। सेव करने के बाद इसको एक बार मैं फिर से रन करता हूँ। ये रिस्पॉन्सिव है पूरी तरीके से। आप इसको छोटा करेंगे तो ये आपको ऐसे करके दिखाई देगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये बड़ा, ये बड़ा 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 इतना बड़ा, फिर इसको हम लोग छोटा करेंगे तो ये छोटा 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 होता जाएगा। देखिए कार्ड हमारा रिस्पॉन्सिव है पूरी तरीके से। ओके, ऊपर में अगर आप देखेंगे तो ये भी रिस्पॉन्सिव है, पिक्चर भी रिस्पॉन्सिव है। ये बड़ा हुआ स्क्रीन पर तो ये इधर लेफ्ट में चला आता है, और अगर ये मोबाइल स्क्रीन में जाएगा तो ये हमारे सेंटर में चला आएगा, यहाँ पर बीच में। ये हमने मीडिया क्वेरी के थ्रू किया हुआ है। बाकी ये नेविगेशन तो हमारा Bootstrap और जावास्क्रिप्ट से हुआ है, और ये कुछ भी नहीं है, बस यार इतना ही है इसमें। ओके, ये स्टैटिक है, अभी हमने कहीं भी डायनेमिक Server साइड का कोड नहीं लिखा हुआ। इसमें सिर्फ और सिर्फ H T M L, C S S और Bootstrap यूज़ हुआ है। कहीं हमने पी एच पी का कोड लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ है। तो जब पी एच पी का कोड लिखेंगे तब हमें एक्चुअली में ज़्यादा डिस्कस करने की आवश्यकता है। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आप तैयार हैं पी एच पी को समझने के लिए। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम हो रही है इसका मतलब ये है कि अभी तक आपका H T M L, C S S, Bootstrap का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, इसलिए आप इस प्रोजेक्ट को फॉलो मत कीजिए। आप जाकर दोबारा से H T M L, C S S और Bootstrap को क्लियरली समझिए। देखिए कि एक एक क्लास कंटेनर यहाँ पर क्यों लिखा गया है, टेक्स्ट सेंटर यहाँ क्यों लिखा गया है, बॉर्डर बॉटम क्यों लिखा गया है, यहाँ I D का मतलब क्या होता है, क्लास का मतलब क्या होता है, कैसे आप आप डॉट नव बार क्यों लिखते हैं, डॉट क्यों लिखा हुआ है, आपने ये ए क्यों लिखा हुआ है, आपने ये मीडिया क्यों लिखा हुआ है, मीडिया क्वेरी कैसे लिखते हैं, कैसे काम करता है ये ये मैक्स विड्थ क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पहले समझनी पड़ेगी भाई।
तभी आप प्रोजेक्ट बना सकते हैं, वरना प्रोजेक्ट आपसे मतलब प्रोजेक्ट किसी से भी बनेगा नहीं। बेसिक्स क्लियर नहीं है तो प्रोजेक्ट नहीं बनेगा, सिंपल सा बात है। और जब हम लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं तो हम लोग, मैं आपको ये नहीं बता पाऊंगा कि एच टू का मतलब क्या होता है, क्लास का मतलब क्या होता है, क्लास को आप कैसे टारगेट करते हैं सी एस एस में, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता नहीं पाऊंगा क्योंकि ये बेसिक है और ये आपको पहले से पता होनी चाहिए। प्रोजेक्ट में अगर हम लोग इसको डिस्कस करने लगेंगे तो फिर हमारा ये वीडियो जो अभी तीन घंटे का है ये हमारा बन जाएगा छः घंटे का, और जब पी एच पी में आएंगे तब तो वो दस घंटे का बन जाएगा। सो बात नहीं करते हैं वरना सब लोग कहेंगे कि मैं बातें बहुत ज़्यादा करता हूँ। बस इस वीडियो में इतना ही, और चीज़ें कुछ और हमें करने की आवश्यकता पड़ेगी। हमें दो लॉगिन पेज बनाना है और ये इसको हमें इसमें थोड़ा सा हमें डायनेमिक इसको बनाना पड़ेगा। वाई? Because देखिए थोड़ा सा मैं इंट्रो देता हूँ आपको। ये रजिस्ट्रेशन पेज हमारा क्या करेगा, इनपुट लेगा और ये हमारा डेटाबेस में जाकर सेव होना चाहिए। तो ये हमारा डायनेमिक बनना चाहिए, ये हमारा P H P server side में इसमें काम होगा जो हमने अभी नहीं किया है। इसको हम लोग स्प्लिट करेंगे पूरे सेक्शन बाय सेक्शन को अलग अलग पेजेस में, then हम लोग पी एच पी का कोड लिखेंगे जो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। सभी लोग अपना अपना ध्यान रखिए और अगर आपको, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो संयम बना के रखिए, धीरे धीरे देखते रहिए, पीछे समझिए, Bootstrap देखिए, आपको समझ में आएगा। Thanks for watching.